Hello friends, welcome back to my channel, this is Subhasis. आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। बहुत सारे लोग वेट करके रखे हुए हैं क्योंकि आज को सिस्टम सीखने मिलेगा, एंट्री कहाँ होगा, एग्जिट क्या होगा, ये सारी चीज़ें मिलेगा, तो इसके लिए बहुत सारे लोग इसको देखने वाले हैं। तो मैंने बहुत टाइम तक सोचा एंड कुछ प्लान किया सो दैट कि जो बेसिक मतलब साइकोलॉजिकल जो नीड होता है वो आप लोग समझ पाओ, क्योंकि बहुत सारे आप सौ लोगों के वीडियो देखते हो और सौ लोगों आप लोगों को ये बताते हैं कि नहीं जैकपॉट सेटअप क्या हुआ आता है, या फिर आपको एंट्री कहाँ करना चाहिए, और कैंडलस्टिक क्या होता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस क्या होता है, इन डिटेल्स में आप लोग समझते हो। मार्केट को समझने के लिए बहुत अच्छा है, लेकिन एक बेसिक नीड सब लोग भूल जाते हैं बोलने के लिए कि नहीं फोकस नहीं करते ज़्यादा रिस्क टू रिवॉर्ड के ऊपर, Money मैनेजमेंट के ऊपर एंड पोजीशन साइजिंग के ऊपर। ये तीन के ऊपर आप फोकस करोगे तो भी आप पैसा कमा कमा सकते हो। लोग इसके ऊपर ज़्यादा स्ट्रेस नहीं देते क्योंकि सौ लोग अगर यूट्यूब वीडियो बना रहे हैं तो आपको ही पता है कि नहीं हार्डली चार पाँच लोग रियल में trade करते होंगे और धीरे धीरे अकाउंट ग्रो कर रहे होंगे। बाकी सारे लोग नो डाउट नॉलेज होगा, मार्केट किस तरीके से मूव करता है, एनालिसिस हो गया, क्योंकि रियल trading एक रियल बिजनेस करना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है और दूर से बिजनेस को बताना है किस तरीके से ग्रो कर सकता है, ये एक सेपरेट थिंग है। इसके लिए मैं बोलता हूँ कि नई चीज़ों को समझने का कोशिश करो। और इस वीडियो के अंदर मैंने 11 सितंबर से लेकर 14 सितंबर तक ऑलमोस्ट 10 trade प्लान किया था, सात आठ trade प्लान हुआ है एंड मैं आपको हर एक दिन trade किया और trade लेने से पहले ही हम लोग का सिस्टम डेवलप हो गया था, कहाँ पे trade लेना है, कैसा trade लेना है। तो जो लोग ये सोचते हैं Option Buying के अंदर पैसा नहीं बनता है, वीडियो को एंड तक देखना, फिर इन द एंड के अंदर हम लोग कितना प्रॉफिट कमाए, कितना कैपिटल यूज हुआ था, ये सारे पॉइंट मैं आपको बताऊंगा, तब आपको समझ में आएगा इन Option Buying के अंदर किस तरीके से प्रॉफिट भी हो सकता है। लेकिन इससे पहले आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा क्योंकि हर दिन मैंने trade लिया है, रिस्क टू रिवॉर्ड बताया है, डिसिप्लिन बताया है, Money मैनेजमेंट, पोजीशन साइजिंग कैसे इंपॉर्टेंट होता है। अभी अगर मैं आपको बोलूँ, इमेजिन करो कि क्रिकेट मैच स्टार्ट हो रहा है तो वहाँ पे डिसाइड कैसे होता है कौन बैटिंग करेगा, टॉस होता है, Coin Toss होता है, तब डिसाइड होता है कि नहीं हाँ बैटिंग पहले कौन करेगा। उसके हिसाब से बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करता है कि नहीं कंडीशन क्या है, पिच क्या है, उसके बाद स्टिल, लेकिन इन द एंड के अंदर स्किल आ जाता है, यानी कौन कितना रन बना है, कितना डिसिप्लिन हुआ, तब जाके वो टीम जीत सकता है। तो टॉस करना क्रिकेट में जैसे होता है, तो सिमिलर मैंने यहाँ पे क्या किया है, Coin Toss Experiment किया है। तो मैं मैंने आपको एक पॉइंट बताया है, आप अगर सारे जगह पे जाओगे आपको सेटअप, जैकपॉट सेटअप हो गया, सारी चीज़ें आपको मिलेगा, लेकिन बहुत कम लोग होते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड और पोजीशन साइजिंग के ऊपर डिस्कशन करते हैं। और बार बार आप मेरे वीडियो के अंदर सुने होंगे कि नहीं आज पोजीशन साइजिंग थोड़ा सा कम कर लेना, आज थोड़ा सा रिस्क टू रिवॉर्ड बड़ा कर लेना, या फिर minimum one is to two, one is to three का रिस्क टू रिवॉर्ड होना ही चाहिए। ये सारी चीज़ें मैं आपको कंटिन्यूसली इसीलिए बताता हूँ क्योंकि इसी से ही मैं ट्रेडर बनाऊँ और ये सारी चीज़ें एक ट्रेडर बनने के लिए बहुत ज़्यादा एसेंशियल हो जाता है। पहले एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, देखिए ऑप्शंस इंट्रोड्यूस इसीलिए हुआ था क्योंकि जितने लोग पोजिशनली या फिर इन्वेस्टिंग में होल्ड करते हैं उन लोगों के लिए एक हेज प्रोडक्ट चाहिए। मार्केट अगर तेजी से नीचे गिर रहा है, उन लोग जानते हैं आज नहीं तो कल ऊपर जाएगा, लेकिन उनको नहीं पता कितना नीचे तक गिर सकता है, तो उन लोग एक इंश्योरेंस की तरह ऑप्शंस प्रोडक्ट्स को यूज करता है। तो जनरली इस तरीके से इंट्रोड्यूस किया गया था, लेकिन आजकल एक सेपरेट हो चुका है स्पेकुलेशन के अंदर या फिर ऑप्शंस के अंदर लोग ज़्यादा आना स्टार्ट कर दिए हैं रादर देन इन्वेस्टिंग के अंदर, क्योंकि वो लॉन्ग टर्म है, यहाँ पे शॉर्ट टर्म उनको पैसा दिखता है। तो जनरली लोग Option Buying इसीलिए प्रीफर करते हैं। नाइन्टी लोग, क्योंकि उन लोग सोचते हैं कि पैसा कम है। First thing and second thing, कम पैसे से डबल हो सकता है, जीरो टू हीरो हो सकता है, या फिर जैकपॉट हो सकता है, या फिर एटीएम हो सकता है। इस तरीके से उन लोग प्लान करते हैं जैसे एक Money मेकिंग मशीन हो, और उनको लगता है कि इजी Money दिख रहा है, क्योंकि हर एक एक्सपायरी पे कोई ना कोई स्क्रीनशॉट दिख जाता है, दस लाख, पाँच लाख, तीन लाख, दस का प्रीमियम पचास गया, या पचास का प्रीमियम दो सौ गया, या दो सौ का प्रीमियम और ऊपर तक गया, या फिर स्कैल्पिंग में अच्छा दिख रहा है। ये सारे देखने के बाद ना लोग ये भूल जाते हैं, लोगों को ये लगता है कि नहीं कैसे एंट्री, उनको कैसे पता चला यहाँ एंट्री करना है वहाँ एग्जिट करना है, ये सोचते रहते हैं एंट्री कैसे करना है, सिस्टम कहाँ डेवलप करें, और उन लोग कभी फोकस नहीं कर पाते risk to reward and position sizing के ऊपर। तो यहाँ पे ये Coin Toss Experiment के अंदर इन द एंड के अंदर हम लोग trade भी लिए हैं, four ninety five quantity, two forty quantity हम लोग trade भी लिए हैं। इन द एंड के अंदर आपको पता चलेगा किस तरीके से risk to reward and position sizing ज़्यादा मैटर करता है रादर देन आपका सिस्टम। और सिस्टम मैं आपको बताऊं कि नहीं कल सुबह आपको क्या बाय करना चाहिए, मैंने किस तरीके से trade किया आपको पता चलेगा। मैंने Coin Toss करके, in the sense coin toss के हेड आया तो सी लिए, टेल आया तो पी लिए, बस हम लोगों ने risk to reward and position sizing के ऊपर मैनेज किया, still in profitable that too कि नहीं इतना अच्छा रिटर्न मिला है। मैं सोच रहा था इसको दो वीक तक कंटिन्यूसली करना पड़ेगा, क्योंकि प्रोबेबिलिटी एक ऐसा चीज़ है जब आप, आप लॉन्गर टाइम तक दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस trade नहीं लेते तब तक एक सिस्टम का प्रोबेबिलिटी आपके फेवर में नहीं आता। तो उसके लिए मैंने सोचा था कि नहीं हाँ दस trade मिनिमम लूंगा, नहीं तो फिर बीस trade मिनिमम लेना पड़ेगा, लेकिन एक वीक के अंदर ही आपको समझ में आ जाएगा। मैंने हर एक दिन trade लिया है, हर एक रूल्स फॉलो किया है, तब आपको समझ में आ जाएगा। System is very negligible, risk to reward, position sizing, money management and discipline, ये चार चीज़ें फोकस करके तो आप ट्रेडर बन सकते हो और आपको यहाँ पे भी समझ में आ जाएगा किस तरीके से मैंने trade लिया है। और एक बार मैं बता रहा हूँ कि स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा, स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा, उसको आप लोग रख, रख लो रेफरेंस के लिए। वीडियो देखोगे तो ये पॉइंट आपको काम आएगा कि नहीं कौन से दिन कौन सा एक्सपायरी का कौन सा स्ट्राइक प्राइस trade हुआ था, ईजी रहेगा आपको। फिर वीडियो को एंड में जब आउटर वीडियो देख लोगे तब मैं आपको बताऊंगा, कुछ टिप्स बताऊंगा, कुछ पॉइंट्स बताऊंगा, क्योंकि वीडियो बड़ा होने वाला है, जो लोग देखेंगे उनको समझ में आएगा किस तरीके से एक्यूरेसी बढ़ती रहती है एंड किस तरीके से रिस्क टू रिवॉर्ड के हिसाब से भी एक ट्रेडर बन सकता है, दैट कि नहीं Option Buying के अंदर भी प्रॉफिटेबल बना जा सकता है।
अभी हम लोग ये प्रूव करने वाला हूँ कि नहीं क्यों सेटअप से पैसा नहीं बनता, risk to reward and position sizing से भी आप trade कर सकते हो। सेटअप से पैसा बन सकता है लेकिन वो प्रोबेबिलिटी के लिए देखा जाता है, लेकिन अगर आप risk to reward and position sizing के ऊपर काम करो तो भी पैसा बन सकता है। तो मेरे ये वीडियो बनाने का रीज़न यही है। तो हम लोग पहले प्रूव करेंगे और सेटअप को ऑलमोस्ट मैं एक से दो परसेंट प्रायोरिटी देने वाला हूँ, उससे ज़्यादा नहीं। ओके, तो कैसे होगा सेटअप, चलिए हम लोग डिस्कशन करते हैं। फर्स्ट थिंग, बहुत सारे लोगों को ये लगता है सर आप ऑप्शन सेल करते हो बहुत टाइम से और आप बाइंग बहुत पहले करते थे, अभी तो ज़्यादा बाई नहीं करते, दो तीन महीने में एक बार कुछ बाई करते हो, तो सर आप बाइंग का सीरीज क्यों बना रहे हो? हम लोग ऑप्शन सेलिंग का भी बनाएंगे, इंट्राडे का भी बनाएंगे, लेकिन एक पॉइंट ध्यान में रखो, मैं बार बार बताता हूँ कि इन चीज़ों को इन डिटेल्स में देखना स्टार्ट करो। अगर कोई पचास लाख या एक करोड़ का प्रॉफिट दिख रहा है, मैं आपको यही बताता हूँ इंस्टेड ऑफ प्रॉफिट आप देखो पॉइंट्स कितना कोई कम क, कौन कितना कमाया है। अगर 100 पॉइंट में कोई 50 लाख कमाया है या 100 पॉइंट में कोई 1 करोड़ कमाया है तो दैट मीन्स क्वांटिटी ज़्यादा है, पॉइंट्स कम है। आप अगर 100 पॉइंट कमा रहे हो तो आज नहीं तो कल जब क्वांटिटी बढ़ेगा ये सारे बन सकते हैं। अगर कोई 300, 400, 500 पॉइंट में 1 सीआर कमा रहा है दैट इज़ इंटरेस्टिंग, क्योंकि वो उसने एक ट्रेंड कैप्चर किया है। और एक पॉइंट आपको पता होगा, अगर मैं ऑप्शन सेल करता हूँ, मैं इन द Money सेल करता हूँ, that too in deep in the money, let's say सात सौ रुपये, पाँच सौ रुपये या फिर हज़ार रुपये इस तरीके का सेल करता हूँ। दैट मीन्स अगर मैं सात सौ रुपये या हज़ार रुपये में सेल कर रहा हूँ, मुझे पैसा तब मिलेगा जब मार्केट मेरे फेवर में मूव करेगा, क्योंकि इसके अंदर Money ने समय अराउंड चालीस से पचास रुपये होगा। दैट मीन्स मुझे एज ए ऑप्शन सेलर अगर भी पैसा कमाना है तो मैं बीस तीस रुपये का सेल नहीं करता हूँ जो कि डायरेक्शनल लेस होता है, मैं डायरेक्शनल सेल करता हूँ। दैट मीन्स मेरे लिए मार्केट अगर ट्रेंडिंग रहेगा तभी मैं पैसा कमा सकता हूँ। अगर मैं हज़ार रुपये ऑप्शन प्रीमियम सेलिंग में कमाया हूँ, इस जगह पे अगर मैं ऑप्शन बाय करता, let's say out of the money buy करता, कुछ नहीं तो 200, 300 या 400 रुपये भी मैं कमा सकता था। बाइंग में इसलिए नहीं करता क्योंकि, अ, थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी कम रहता है, एंड सेकेंड चीज़ है क्वांटिटी के ऊपर, पोजीशन साइजिंग के ऊपर कंट्रोल नहीं रहता। 1 लाख, 1.5 लाख, 2 लाख ये सारे क्वांटिटी ले सकते हैं, तो उसके कारण कभी-कभी साइकोलॉजी इशू आता है। सेलिंग में प्रोबेबिलिटी थोड़ा ज़्यादा हो जाता है एंड थोड़ा सा मनीनेस भी रहता है, क्योंकि इन द Money में ज़्यादा मनीनेस नहीं रहता, लेकिन स्टिल पचास साठ रुपये भी मिलता है तो भी बहुत है। तो ये सारे पॉइंट आते हैं। तो मुझे एज ए ऑप्शन सेलर अगर पैसा मिल रहा है तो अगर उसके जगह बाई भी करता और ट्रेंड अगर मुझे मिल जाता तो कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलता है। इसके लिए मैं बोल रहा हूँ कि नहीं, आप अगर चीज़ें सीख रहे हो तो मैं पॉइंट्स कमा रहा हूँ, सेलिंग हो बाइंग हो, पॉइंट्स के ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। तो अभी हम लोग, मैं आपको सिंपल रूल बता देता हूँ इन डिटेल्स के अंदर किस तरीके से हम काम करेंगे। ओके, फर्स्ट थिंग, हम लोग 495 क्वांटिटी लेंगे, 500 ले नहीं सकते, अ, क्योंकि डिवाइडेड है 15 नहीं ले सकते, तो 33 लॉट हम लोग प्लान करेंगे और हम लोगों का स्टॉप लॉस रहेगा 30 रुपये का, टारगेट रहेगा वन इस टू थ्री या फिर डिपेंड करता है अगर मार्केट मूव कर रहा है one is to four. That means कहीं ना कहीं हंड्रेड रुपीज़ का हम लोग का ऑन एन एवरेज टारगेट रहेगा। तीस रुपये का हम लोग लॉस करेंगे तो वन इस टू थ्री के आसपास या वन इस टू फोर के आसपास हम लोग का टारगेट रहा। ये फिक्स हो गया। स्ट्राइक प्राइस कौन सा चूज करेंगे, जो भी स्ट्राइक प्राइस हंड्रेड रुपीज़ के आसपास होगा उसको हम लोग चूज करेंगे, सी या पी। अभी बहुत सारे लोगों को ये डाउट होगा, ये सिंपल हो गया, सी पी स्ट्राइक प्राइस हम लोग हंड्रेड रुपीज़ के आसपास प्लान करेंगे। नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं स्ट्राइक प्राइस इन डिटेल्स में डिस्कशन करूंगा। और अभी हम लोग प्रीमियम लेंगे हंड्रेड के आसपास, जो प्रीमियम होगा तीस रुपये का एस एल, हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट एंड हम लोगों का, अ, क्वांटिटी साइज 495। ये हम लोगों का इन डिटेल्स में काम हो गया। अभी कुछ लोग ये लग रहा होगा सर अभी हम लोग trade कैसे लेंगे। अभी देखो एक पॉइंट ध्यान में रखो, एज ए ट्रेडर आपको सपोर्ट रेजिस्टेंस कौन सा पैटर्न बन रहा है, कैंडल स्टिक पैटर्न क्या है, ये सारे इन डिटेल्स में लोग जानने का कोशिश करते हैं। मैं आपको बताता हूँ मुझे ये सारी चीज़ें जानना नहीं है और इमेजिन करो मुझे ये सारी चीज़ें पता नहीं है, स्टिल मैं trade करने वाला हूँ। हम लोग का क्लियर हो चुका है। अ, 495 क्वांटिटी लेंगे, थर्टी रुपीज़ का एसएल रहेगा, स्ट्राइक प्राइस हम लोगों का रहेगा हंड्रेड रुपीज़ के आसपास। इतना तो क्लियर हो गया। अभी हम लोग चूज करेंगे trade क्या लेंगे, सी लेंगे पी लेंगे, मार्केट कंडीशन देखना है नहीं देखना है। मैंने आपको क्या बताया था, मार्क सेटअप के लिए मैं एक से दो परसेंट प्रायोरिटी दे रहा हूँ, करेक्ट। एक से दो परसेंट मतलब मुझे मार्केट देखना भी नहीं है, मुझे बस एक कंडीशन चाहिए, मैं सी बाई करूँ या फिर पी बाई करूँ, वो कंडीशन मैं आपको बताता हूँ। कंडीशन कैंडलस्टिक के ऊपर भी हो सकता है एंड ऑल, लेकिन स्टिल मैं कुछ रैंडम चीज़ें करने वाला हूँ सो that आपको एक पॉइंट पता चले कि नहीं हाँ हम लोग प्रॉफिटेबल हो सकते हैं इन दिस कंडीशन ऑल्सो। तो हाँ, और एक छोटा सा कंडीशन मैं बोलना भूल गया, ये, जो वीडियो मैं आपको बना रहा हूँ पूरा एंड तक देखना, तब जाके आपको समझ में आएगा। हम लोग को दस trade लेना है, ठीक है, और आज मंडे है तो पाँच दिन हम लोग trade लेंगे, दिन का दो trade मैक्सिमम रहेगा। ऐसे हिट हो तो दो trade, अगर प्रॉफिट हो तो भी एक से दो trade. अगर लेट से पहला trade प्रॉफिट हो गया तो हम लोगों का trade कंटिन्यू हो गया, अगर पहला मतलब एक trade में प्रॉफिट हो गया तो हम लोग दिन भर और trade नहीं लेंगे। अगर एक trade लॉस होता है तभी सेकंड trade एग्जीक्यूट होगा। दैट मीन्स डिपेंड करता है दो trade मैक्सिमम, एक trade में अगर प्रॉफिट हुआ। अभी मैं आपको बता रहा हूँ नाइन ट्वेंटी नाइन हो रहा है, ओके। तो अभी मैं यहाँ पे Coin Toss करने वाला हूँ, ये मेरे हाथ में नहीं है, ओके। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार, ये मेरे हाथ में नहीं है। अगर हेड आया, मैं इसको फ्लिप द कॉइन करूँगा, अगर हेड आया तो सी बाई करेंगे और अगर टेल आया तो पी बाई करेंगे पहला trade, ओके। पहला trade इधर सी हो सकता है, पी हो सकता है। अगर हेड आया सी, टेल आया पी। अगर हम लोगों ने सी बाई किया है और नाइन थर्टी को हम लोग का एग्जैक्टली trade एग्जीक्यूट करेंगे हम लोग। अगर पहला trade लॉसेस में चला जाता है, बारह बजे हम लोग पी एग्जीक्यूट करेंगे, बस ऑपोजिट trade करना है। तो पहले मैं एक बार trade ले लेता हूँ क्योंकि टाइम हो चुका है, नाइन थर्टी के आसपास हो चुका है, तो मैं इसको फ्लिप करता हूँ। हेड आया तो हम लोग का सी बाई करना है, टेल आया दैट मीन्स हमको पी बाई करना है। मैंने मार्केट नहीं देखा है, भूल जाओ, ओके। तो मुझे यहाँ पे ऑप्शन चेंज आना है। ऑप्शन चेन हंड्रेड रुपीज़ के आसपास कौन मिल रहा है, फोर्टी नाइन थाउजेंड का ये हम लोगों को हंड्रेड रुपीज़ के आसपास मिल रहा है, ओके। तो मैं इसको क्या करूँगा, समय अराउंड फोर नाइन्टी फाइव क्वान्टिटी हम लोग trade करेंगे, इसको हम लोग बाय करेंगे, okay. Four ninety five quantity, sorry four ninety five, okay. मैंने इसको बाय कर लिया four ninety five quantity exactly hundred point, कभी कभी हो सकता है दस रुपये ऊपर नीचे। स्टॉप लॉस कहाँ रहेगा, स्टॉप लॉस हम लोगों का समय अराउंड थर्टी रुपीज़ का रहेगा, दैट मीन्स समय अराउंड सेवेंटी रुपीज़ के आसपास रहेगा। स्टॉप लॉस हम लोग लगा सकते हैं सेवेंटी रुपीज़ के आसपास। टारगेट क्या रहेगा हम लोगों का, टारगेट हम लोगों का रहेगा हंड्रेड पॉइंट के आसपास, क्योंकि थर्टी रुपीज़ का एस एल है, थ्री टाइम मतलब नाइन्टी रुपीज़ का हम लोग का टारगेट होना चाहिए। तो हम लोग चलो हंड्रेड में बाई किए हैं तो हम लोग का टारगेट यहाँ तक होना चाहिए। ये हम लोग का क्लियर हो गया। अभी हम लोग और इसको देखने वाले नहीं है, प्रॉफिट और लॉस हो हम लोग वेट करेंगे। हंड्रेड में परचेस किए हैं, फोर नाइन्टी फाइव क्वान्टिटी, दस पंद्रह हज़ार जा सकता है एंड ऑल। अभी सेकेंड trade कैसे लेंगे, अगर ये एस एल हिट होता है, चलिए मैं डिस्कस कर लेता हूँ और एक बार। पहले हम लोगों ने ये देखा हेड गिरा तो हम लोग सी बाई करने वाले थे, अगर टेल गिरा हम लोग पी। बहुत सारे लोगों को थोड़ा सा ऑकवर्ड लग रहा होगा, I know, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि trading को मैं समझ कर trade करता हूँ। आप लोग ये सोचते हो कुछ एक फिक्स सिनारियो है जहाँ पे हम लोग बाई करेंगे सेल करेंगे तो पैसा मिलता जाएगा, नहीं, धीरे धीरे आपको इवॉल्व होना है। trading आप किसी से देख सकते हो, उसका इंटेंशन समझ सकते हो किस तरीके से मार्केट मूव करता है, लेकिन ट्रेडर बनने के लिए आप अपने आप को समझना पड़ेगा और मार्केट को समझना पड़ेगा, करेक्ट। तो सी पी हम लोगों ने प्लान किया था, अगर हेड आएगा तो सी, अगर टेल आएगा तो पी, टेल आया, हम लोगों ने पी trade लिया, 9:30 को एग्जैक्टली trade लिया। अभी हम लोग इधर ये एसएल हो सकता है या प्रॉफिट हो सकता है। अगर ये प्रॉफिट हो गया, आप दिन भर और trade लेना नहीं है क्योंकि हम लोग को सौ रुपये मिल चुका है। अगर ये एसएल हिट होता है, हम लोग और एक ट्राई करेंगे एग्जैक्टली बारह बजे, और बारह बजे आप हम लोग और टॉस नहीं करेंगे। पहले हम लोगों ने पी लिया था तो हम लोग नेक्स्ट trade में सी लेंगे बारह बजे के आसपास। अगर वहाँ पे भी दो कंडीशन हो सकता है, एसएल हो सकता है, प्रॉफिट हो सकता है। अगर ये प्रॉफिट होता है तो हम लोग होल्ड मतलब बंद कर देंगे, हंड्रेड रुपीज़ का प्रॉफिट मिला, यहाँ पे तीस रुपये लॉस हुआ, नेट टू नेट हम लोग प्रॉफिटेबल रहे। या फिर ये हो सकता है ये भी एसएल में जा सकता है। अगर एसएल में गया तीस रुपये और गया तो दैट मीन्स हम लोगों को सिक्सटी रुपीज़ का लॉसेस हुआ यहाँ पे। तो दोनों ही केस के अंदर इधर सिक्सटी रुपीज़ का लॉस हो सकता है या फिर सौ रुपये का प्रॉफिट हो सकता है। इतना पॉइंट आपको समझ में आ गया। ये, ये हम लोग पाँच दिन कंटिन्यू करने वाले हैं, ओके। इतना हम लोग का लॉजिक है, बीच बीच में आपको याद दिलाता रहूँगा। तो पहला trade, अभी वीडियो यहाँ पे मैं पॉज लेता हूँ क्योंकि कोई फ़ायदा है नहीं। एक पॉइंट मुझे याद आया, इंस्टेड ऑफ हम लोग इसको ये करें, क्या बोलते हैं, अ, मतलब बार बार मॉनिटर करें, सबसे अच्छा है कि नहीं हम कवर ऑर्डर लगा के रख लेते हैं। सो दैट क्या होगा, अगर ये नीचे आता है तो एसएल तो ऐसे भी हिट होने वाला है, ओके। तो 84 में काम करता हूँ, हम लोग सेवन सिक्सटी फाइव का ही एसएल लगा के रखते हैं, कोई इशू नहीं है, 495। और हम लोग का टारगेट हम लोग का रहेगा 200 के आसपास टारगेट रहेगा, जैसे है सेम 30 पॉइंट का ही एसएल है, एक्चुअली मैंने निकाल दिया तो आई थिंक 20 पॉइंट का एसएल रहेगा अभी, ठीक है, कोई इशू नहीं है। हम लोग इसको 85 65 20 पॉइंट का एसएल अभी पेंडिंग रहा और हम लोग टारगेट रखेंगे दो सौ रुपये के आसपास टारगेट रखेंगे। और कवर ऑर्डर इसीलिए सो दैट कि लॉसेज ज़्यादा ना हो, प्रॉफिट तो हम लोग अगर मार्केट हमारे फेवर में जाता है तो हम लोग 200 हो गया, 180, 190 या फिर 220 कहीं पे भी निकाल सकते हैं। तो ये बस मनी मैनेजमेंट हो जाएगा तो आप लोगों के लिए ईजी रहेगा, क्योंकि आपको पता है मेरा प्राइमरी काम दूसरा रहता है, तो लॉसेस बस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, प्रॉफिट ऊपर नीचे होगा चलेगा। तो मैं पोजिशनल और बाकी सारी चीज़ें करता रहता हूँ, बस आपको प्रूव करने के लिए हाँ इस तरीके से भी पैसा कमाया जा सकता है, या फिर पोजीशन मतलब position sizing, risk to reward सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, सेटअप इंपॉर्टेंट नहीं होता है। इसके लिए मैं वीडियो बना रहा हूँ सो दैट कि आप लोग सीख पाओ, समझ पाओ। तो आज डे टू है और अभी पहले हम लोग टॉस कर लेते हैं। यहाँ पे एक बार मैं काम करता हूँ, रिफ्रेश कर देता हूँ एक बार, ओके। तो यहाँ पे जैसे हम लोग का रूल्स था, सिंपल रूल है हम लोगों को, अ, इसका मतलब हम लोग सी बाई करेंगे, पी होता तो हम लोग, अ, मतलब टेल होता तो पी बाई करते, ओके। तभी नीचे आ रहा है एज एक्सपेक्टेड, कल भी हम लोग एनालिसिस किया था, मार्केट अगर यहाँ पर खुलता है थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, तो हम लोग इन दिस कंडीशन एक सी प्लान करेंगे, ओके। हंड्रेड के रुपीज़ के हिसाब से हम लोग कल का भी रिजल्ट मैं आपको बताऊंगा, डोंट वरी। थोड़ा सा देख लेता हूँ हंड्रेड के आसपास कौन है, ये एट हंड्रेड या नाइन हंड्रेड है, तो हम लोगों को ये कॉल लेना पड़ेगा क्योंकि, अ, एटी थोड़ा सा दूर हो रहा है and forty eight thousand eight hundred one twenty के आसपास है, ठीक है। इसको हम लोग चार्ट्स में लगा लेते हैं यहाँ पे एक बार, और उसके बाद फिर हम लोग इसको प्लान करेंगे बाय करने। कल का रिजल्ट मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ। यहाँ पे 12 बजे हम लोग trade लिए थे एग्जैक्टली 121 के आसपास हम लोग का परचेस हुआ था, 90 का एसएल था। एंड उसके बाद ये 3 बजे के आसपास कहीं पे मैंने क्लोज किया क्योंकि कहीं बड़ा कुछ मोमेंटम हो नहीं रहा था। और ये फाइनल क्लोज हुआ समय अराउंड 11,000 प्रॉफिट में। एंड इसको मैंने होल्ड किया एंड रात मतलब जो लास्ट कैंडल था 185 तक भी गया था। तो रिजल्ट हम लोग बाद में देखेंगे, पहले इसको थोड़ा सा हम लोग हो चुका है हम लोग का टाइम। तो यहाँ पे हम लोग 495 क्वांटिटी प्लान करेंगे। कवर ऑर्डर एक बार रुकिए, trade कवर ऑर्डर अभी चल रहा है 118, 118 मतलब तीस रुपये। एक बार मैं कैलकुलेट कर लेता हूँ, don't worry. 115 minus तीस रुपये, ओके, एटी फाइव रुपीज़। तो हम लोग 85 का एसएल डाल के इसको परचेस कर रहे हैं, ओके। 119 तो थोड़ा सा एसएल दो तीन रुपये ऊपर नीचे होगा, बट ठीक है, ये हम लोग का पहला trade है। अभी हम लोग सेकेंड trade लेंगे, पी लेंगे, लेकिन 12 बजे अगर इसका एसएल हिट हुआ होगा, अगर ये प्रॉफिट में चला जाता है या फिर हम लोग को टारगेट मिलता है या प्रॉफिट में रहता है तो सेकेंड trade एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो हम लोग का ये फर्स्ट trade एग्जीक्यूट हो चुका है ट्वेल्व सितंबर का, और हम लोग उसको स्टॉप लॉस 84 का रखे हैं। अगर ऐसे हिट होता है फिर हम लोग 12 बजे एक trade लेंगे। अभी हम लोगों ने पी सी लिया है, तब हम लोग एक पी लेंगे 12 बजे, एग्जैक्ट 12 बजे। तो अभी वेट करते हैं इसका क्या रिजल्ट आता है। तो अभी ट्वेल्व के आसपास हो चुका है, तो हम लोगों को और एक trade लेना है। पहला trade यहाँ पे लॉसेस हुआ आपको दिख रहा होगा। बहुत सारे लोग ये सोच रहे होते कि नहीं सर यहाँ तो दिख रहा था मार्केट नीचे जा सकता था, पी बाई कर लेते हैं। इंपॉर्टेंट ये नहीं है, हम लोगों ने डिसाइड किया था कि नहीं सेटअप को हम लोग बहुत कम प्रायोरिटी देंगे और मैंने एक परसेंट से भी कम प्रायोरिटी दिया है। बस हम लोग को प्रोसेस फॉलो करना है and risk to reward maintain करना है, करेक्ट। तो वेट करेंगे, मैं आपको जब ये वीडियो खत्म हो जाएगा एंड में मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से आप इस सेटअप को यूटिलाइज कर सकते हो, एक या दो trade ले सकते हो, लेकिन लेट चार पाँच हम लोग दस trade लेने दीजिए एंड उसके बाद फिर हम लोग इन डिटेल्स में डिस्कशन करेंगे। अभी हम लोग का इलेवन समय अराउंड फिफ्टी एट हो चुका है। तो ऑप्शन चेन के अंदर हम लोग अभी क्योंकि पहला trade सी ही था तो हम लोग अभी पी के बारे में बात करेंगे। तो चलिए यहाँ पे पुट अगर हम लोग देखेंगे समय around forty five thousand six hundred one twenty four ninety two, forty eight thousand four hundred का हम लोग ले सकते हैं जो कि नाइन्टी टू हंड्रेड के आसपास है। ये थोड़ा सा दूर है, फोर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसको भी ले सकते हैं। मेरा इंटेंशन है कि हंड्रेड से लेकर हंड्रेड ट्वेंटी इसी के बीच में, तो चलिए इसको ही ले लेते हैं क्योंकि पहला trade भी हम लोगों ने वन नाइनटीन के आसपास लिए थे कॉल, तो इसको हम लोग यहाँ पे रख लेते हैं। ओके, वन ट्वेंटी के आसपास ही अभी मिल रहा है हम लोगों को, और एक मिनट बस वेट करना है। और स्टॉप लॉस हम लोगों को सिमिलर जिस तरीके से हम लोगों ने प्लान किया था सिमिलर रखेंगे, वन ट्वेंटी माइनस थर्टी, तो हमें अराउंड नाइन्टी रुपीज़ का एसएल रहेगा। यहाँ पे मैं बाइंग के लिए रेडी हो जाता हूँ, trade and cover order four ninety five quantity और नाइन्टी रुपीज़ का एसएल, और थोड़ा सा कम होगा एटी सिक्स रुपीज़ का एसएल क्योंकि दिख रहा है, बाद में एडजस्ट कर सकते हैं, बट ठीक है। और 12 बज गया तो हम लोगों ने यहाँ पे अभी trade ले लिया। ओके, तो हम लोगों का, और जो मैंने पहला भी trade लिया था वहाँ पे भी सात आठ हज़ार नौ हज़ार यहाँ पे दिखाया था। कल भी मुझे याद है एक पॉइंट पे ऐसा था कि जहाँ पे ग्यारह हज़ार बारह हज़ार दिखा रहा था, लेकिन हम लोगों ने एसएल रखा है। अभी हम लोग का टारगेट मिनिमम 230 240 इस तरीके का होना चाहिए, in the sense at least 200 का होना चाहिए, वन इस टू थ्री। और अगर नहीं होता है then we just have to wait, okay, या फिर एसएल। तो that means आज अगर एसएल जाता है तो हम लोग को सिक्सटी रुपीज़ एसएल जाएगा। कल हम लोगों का एक जगह थर्टी रुपीज़ का एसएल गया और एक जगह भी बीस पच्चीस रुपये हम लोग को प्रॉफिट मिला। हम लोग इन डिटेल्स में देखेंगे, लेकिन जैसे यहाँ पे भी बाईस सौ तीन हज़ार दिख रहा है, वैसे ही मॉर्निंग में जब trade लिए थे यहाँ पे चार हज़ार पाँच हज़ार सात हज़ार दिख रहा था, फिर रिवर्स आके एस एल हिट हुआ, विच इज़ फाइन. ये होता रहता है वॉलेटिलिटी के कारण। अभी हम लोग होल्ड करते हैं, देखते हैं क्या रहता है। तो अभी अगर हम लोग देखेंगे तो ऑलमोस्ट वन इस टू थ्री के आसपास ये जा चुका है। तो अभी हम लोग इसमें प्रॉफिट बुक करने का प्लान करेंगे क्योंकि दो सौ के आसपास आ चुका है, 204, तो हम लोग का वन इस टू थ्री अभी almost two zero seven, two zero six, two zero eight, two zero nine. Okay, तो मैं यहाँ पे क्लोज पोजीशन कर रहा हूँ। और थोड़ा सा हो सकता था लेकिन लाइक I said कि नहीं, बेटर है। वन इस टू थ्री हम लोगों ने प्लान किया था, वन इस टू थ्री मिला और हम लोगों का पंद्रह हज़ार के आसपास कुछ एस एल था एंड हम लोगों ने नाइन्टी रुपीज़ के आसपास कुछ कमाए, तो वन इस टू थ्री मिला। आप देख रहे होंगे किस तरीके से हम लोगों ने रैंडम बस रिस्क टू रिवॉर्ड मैनेज करके भी trading किया। अगर आज मॉर्निंग में इमेजिन करो अगर पुट आया होता तो भी हमको प्रॉफिट मिल जाता क्योंकि मार्केट नीचे गया। हम लोग कॉल लिया, लॉस हुआ, यहाँ पे ये पोजीशन में लॉस हुआ, ठीक है। फिर हम लोग 12 बजे के आसपास कहीं पे एग्जैक्टली जैसे पहले प्लान किए थे, एक दिन पहले 12 बजे लिया और उसके बाद ये प्रॉफिट हो गया। वन टू जीरो नाइन हम लोग का टारगेट था, उसी के आसपास हम लोगों ने बुक किया। अभी हम लोग थर्ड डे पे चलते हैं। हेलो एवरीवन, आज डे थ्री है और हम लोग सेम रूल फॉलो करने वाले हैं। तो इसको मैं पहले रिफ्रेश कर दिया, अभी हम लोग इसको फ्लिप करेंगे और हेड आएगा तो हम सी लेंगे एंड टेल आया पी लेंगे हम लोग। तो यहाँ पे हम लोग का पी अभी प्लान करेंगे, करेक्ट। कल आपको याद होगा कल हम लोगों ने trade लिया था, अभी टाइम है, एक मिनट टाइम है। तो पहले मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे ऑप्शन चेन लगा के पी का हम लोग हंड्रेड के आसपास सेम हम लोग फोर्टी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड का ही पी लेंगे, ओके, सेम लेंगे क्योंकि कल भी हम लोगों ने इसी का ही लिया था और 100 से 120 के अंदर ये है। कल आपको याद होगा समय अराउंड ये रेंज पे हम लोगों ने लिया था एंड हम लोगों ने 209 में one is to three ninety point के हिसाब से बुक किया, तीस रुपये का एस एल था और ये वन इस टू फोर या वन इस टू फाइव तक भी गया था। आप इमेजिन करो एक trade अगर वीक में आपको वन इस टू फाइव मिल जाता है दैट टू Option Buying के अंदर, फिर आपका नेक्स्ट पांच trade सेव हो गया। फिर उसके बाद हो सकता है आपको वन इस टू टू मिले, वन इस टू थ्री मिले या फिर वन इस टू वन भी मिले। एक दो trade अगर वन इस टू वन, क्योंकि छोटे छोटे प्रॉफिट्स मिलते रहते हैं, लेकिन एक बड़ा प्रॉफिट आपको पोर्टफोलियो को सेव कर सकता है। आई होप ये पॉइंट समझ में आ रहा होगा। पहले इसको ले लेते हैं हम लोग यहाँ पे trade and cover order four ninety five quantity एंड उसके बाद हम लोग अभी कितना चल रहा है 118, तो हम लोग इसको रखते हैं 88 as a stop loss. Okay, तो चलिए हम लोग इसको बाय करते हैं। ओके, तो 88 में स्टॉप लॉस है। <coughs> मैं एक बार कैलकुलेट कर लेता हूँ सही है या नहीं है, मुझे थोड़ा डाउट लग रहा है। One twenty one, one twenty one minus thirty rupees का एस एल है, 91 का एस एल होना चाहिए था, 88 है, नो इशू। अगर ये आता है तो मैं निकाल दूंगा, हम लोग का थर्टी रुपीज़ का ही एस एल रहेगा। तो यहाँ पे हम लोगों ने परचेस किया था पी और अभी थोड़ा बहुत प्रॉफिट दिख रही है, छः हज़ार, पाँच हज़ार, सात हज़ार, हर एक trade में हम लोग को दिखता है सात हज़ार, दस हज़ार, लेकिन ये टेम्प्ट होके मैं कभी नहीं निकालता। एटलीस्ट हम लोगों को अगर वन ट्वेंटी वन में ये तो वन इस टू वन भी दे दिया है। जब मार्केट ऊपर चल रहा था, आप देख रहे थे मार्केट किस तरीके से ऊपर जा रहा था और हमको लग रहा था सी आ जाता तो बहुत अच्छा होता, लेकिन हम लोग को टेल आया, तो आज पर टेल हम लोग को पी बाई करना था, तो हम लोगों ने पी बाई किया। दैट डजेंट मीन दैट कि हमको आज प्रॉफिट हो जाएगा या कुछ, बस अभी हम लोग इसको ऑप्शन चेन में एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। हम लोगों ने जो रूल्स फॉलो किया था उसके ऊपर हम लोगों ने बस trade किया। ओके, तो ये 150 तक पहुंच गया था, that means more than one is to one का प्रॉफिट है, बट हम लोगों को चाहिए यहाँ से कैलकुलेटर में निकाल देता हूँ, मिनिमम 90 पॉइंट चाहिए। ओके, तो हम लोगों ने परचेस किया 121 प्लस 90, अगर हम लोग देखेंगे 211, अगर ये 211 के आसपास जाता है तब मैं सोचूंगा इसको प्रॉफिट बुक करने के लिए एज पर रूल्स हम लोग को वन इज टू थ्री मिलेगा। ओके, एंड और एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, फर्स्ट थिंग एक और पॉइंट था कि पोजीशन साइजिंग, हम लोगों ने रिस्क टू रिवॉर्ड पे काम किया। ओके, और एक पॉइंट मैंने बताया था पोजीशन साइजिंग के ऊपर काम करना चाहिए। सेटअप इज वेरी मिनिमल, हम लोग यहाँ पे एक परसेंट भी प्रायोरिटी नहीं दिए हैं सेटअप के हिसाब से। एक बार ये वीडियो खत्म हो जाएगा, फिर नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको सेटअप भी, ये सेटअप को कैसे फाइन ट्यून कर सकते हो ये मैं आपको बताऊंगा। Coin Toss करने का जरूरत नहीं है, कुछ हिंट्स मैं आपको दूंगा जिसके कारण थोड़ा सा प्रोबेबिलिटी आपका आपके तरफ हो सकता है। तो पहला पॉइंट है रिस्क टू रिवॉर्ड हो गया, फिर पोजीशन साइजिंग। देखिए जैसे जैसे एक्सपायरी पास में आता है मनीनेस या फिर आपके साइड में अगर मोमेंटम किया तो बहुत अच्छा प्रॉफिट मिल सकता है। जैसे अभी एक्सपायरी आज है तो मोमेंटम अगर 100-200 पॉइंट भी चला गया तो हम लोग को one is to three easily मिल सकता है क्योंकि एक्सपायरी पास में है। अगर कल हम लोग देखेंगे या फ्राइडे के दिन देखेंगे तो डेफिनेटली वहाँ पे प्रीमियम थोड़ा सा दूर रहेंगे और प्रीमियम ज़्यादा रहेंगे। एज ए ऑप्शन बायर आप नहीं चाहते कि नहीं हाँ थोड़ा सा मार्केट अगर वॉलेटिलिटी हो और मनीनेस के कारण आपका लॉसेस हो जाए, तो जनरली मैं क्या प्रीफर करता हूँ, नियर टू एक्सपायरी मेरा क्वांटिटी साइज परफेक्ट रहता है। लेकिन जैसे जैसे एक्सपायरी मतलब दूर होता है या फिर जैसे थ-, मतलब आज एक्सपायरी खत्म होगा कल नया एक्सपायरी स्टार्ट होगा, तब मैं थोड़ा सा प्ले अराउंड करता हूँ पोजीशन साइजिंग के हिसाब से। दैट मीन्स अगर मुझे प्रॉफिट मिलना होगा नियर टू एक्सपायरी में बड़ा प्रॉफिट मिल जाएगा या जल्दी प्रॉफिट मिल जाएगा। अगर इमेजिन करो प्रॉफिट मिलना होगा नॉन एक्सपायरी या फिर दूर एक्सपायरी डे पे तो कम प्रॉफिट मिलेगा चलेगा, लेकिन ज़्यादा लॉस नहीं होना चाहिए। वो पॉइंट समझ रहे हो।
तो हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग 495 क्वांटिटी स्ट्रिक्ट रखेंगे, कल थोड़ा सा हम लोग क्वांटिटी साइज कम कर लेंगे, क्योंकि हम लोगों को कल अगर प्रॉफिट होना होगा मार्केट को थोड़ा ज़्यादा दूर मूव करना पड़ेगा, क्योंकि कल मनीनेस होगा, टाइम डी के बहुत ज़्यादा है, थीटा वैल्यू बहुत ज़्यादा होगा। तो इसके लिए अगर पैसा कम रखेंगे, अगर लॉसेस भी होता है तो भी मैनेज हो जाएगा, अगर प्रॉफिट भी होता है तो एड ऑन हो जाएगा। इस तरीके से मैंने आपको दो चीज़ों के ऊपर फोकस करने बताया था, risk to reward, money management, इसी दो के ऊपर हम लोग बस फोकस कर रहे हैं और हम लोग वेट करते हैं। अभी भी देखेंगे ट्वेंटी थाउजेंड मिल चुका है। जितने लोग स्कैल्पिंग करते हैं, पहले दिन भी हम लोग को सात आठ हज़ार दिख रहा था, फिर लॉस हुआ तीस रुपये। सेकेंड trade के अंदर हम लोग को प्रॉफिट हुआ तीस रुपये, कहीं नहीं गया, दिन भर उसी रेंज के अंदर आसपास घूमता रहा। उसके बाद कल जब हम लोगों ने trade लिया, कल भी सात आठ दस हज़ार दिख रहा था, लेकिन ये प्रॉफिट मुझे नहीं चाहिए, मुझे चाहिए one is to three minimum. कल जैसे हम लोगों ने निकाला वन इस टू थ्री, कल अगर थोड़ा सा होल्ड करते one is to four, one is to five तक भी जा सकता था, लेकिन इसको होल्ड करने के लिए आपको एक्सपीरियंस चाहिए। मैंने जैसे लास्ट वीडियो के अंदर आपको बताया था, वन इस टू टू वाले trade आप बीस trade ले लो, वन इस टू थ्री वाले trade आप बीस trade ले लो, फिर आपका कॉन्फिडेंस आएगा, आपका माइंड सेटअप हो जाएगा कि नहीं अननेसेसरी आपको निकालना नहीं है, वेट करना है, आपके टारगेट के हिसाब से वेट करना है। हाँ, अगर ये दो सौ आठ नौ आता है, आप निकाल रहे हो दो तीन पॉइंट, ठीक है, कोई इशू नहीं है, लेकिन ऐसा ना हो कि नहीं हाँ वन एटी में निकाल दिया और अभी भी पॉइंट बाकी है। समय अराउंड अगर थर्टी थाउजेंड ये दिख रहा है, दैट मीन्स ये वन इस टू टू का trade हो चुका है, लेकिन हम लोगों का प्लान था वन इस टू थ्री, तो हम लोग इसको वेट करेंगे। तो चलिए, आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। अभी थोड़ा सा होल्ड करते हैं, वेट करते हैं, होप करते हैं कि नहीं हम लोग का टारगेट मिल जाए, सो दैट हम लोग का दिन सेव हो जाए। और जैसे मैंने बताया था, अगर आपका पहले trade में ही टारगेट मिल चुका है तो सेकंड trade लेने का जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी आपको प्रॉफिट मिल चुका है। ये रूल हम लोगों ने फर्स्ट प्लेस पे फर्स्ट फाइव मिनट के अंदर भी मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया था। यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे, आ, समय अराउंड 203 के आसपास हो चुका है और हम लोग का 211 तक का टारगेट था। दैट मीन्स कहीं ना कहीं हम लोगों को, हम लोगों का जो एक्सपेक्टेड टारगेट था उसके पास आ चुका है। ये two zero nine, two zero ten, तो हम लोगों को वन इस टू थ्री इसके अंदर भी मिल रहा है। तो मैं एक काम करता हूँ, इसको बुक कर लेते हैं, आपको एक्सप्लेन करते करते थोड़ा सा नीचे हो गया, ठीक है। वेट करते हैं थोड़ा सा, two zero one ninety nine, one ninety seven. Actually अगर इसमें टारगेट लगाए होते तो एग्जैक्टली 203 के आसपास ये निकल जाता, मतलब 209 के आसपास, क्योंकि इसका हाई लगा था 210 पॉइंट समथिंग, तो हम लोग को ऑलमोस्ट ना eighty nine point, that means more than one is to three के आसपास हम लोग को प्रॉफिट हो गया था। ओके, तो मैं थोड़ा सा वेट करता हूँ, नहीं तो इसको निकाल देंगे। आई थिंक निकाल देना बेटर रहेगा, क्योंकि हम लोगों ने एक हम लोग का एक्सपेक्टेशन था प्रॉफिट कमाने का और उसी के आसपास ये आ चुका है। ओके, तो आज दिन ऑलमोस्ट सेव हो चुका है 202। अ, मैं बस यहाँ पे भी देख रहा हूँ कि नहीं क्या ये नीचे जा रहा है, 300 का लेवल अगर ब्रेक करता है क्या ये मोमेंटम कर रहा है या नहीं कर रहा है, बस मैं वहाँ पे देख रहा हूँ। ओके, तो 318, 16, 19 थोड़ा सा होल्ड कर रहा है एक्चुअली।
तो बेटर है, इसको निकाल देते हैं। हम लोगों को समय अराउंड 85, मतलब 85 पॉइंट तो मिला, which is more than one is to three के आसपास ही था। And one is to three touch किया, दैट्स वाई मैंने इसको एग्जिट किया जैसे हम लोगों ने प्लान किया था। एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, कल आपको याद होगा बहुत सारे लोग कल यहाँ पे जब हम लोगों को हेड आया होगा, कॉल हम लोगों ने जब परचेस किया था, बहुत सारे लोग ये लग रहा होगा सर आपने अननेसेसरी यहाँ पे कॉल परचेस किया, ये तो पी दिख रहा था, just because head and tail आया तो हम लोगों ने क्यों किया। मैंने आपको बताया सेटअप में हम लोग प्रायोरिटी नहीं रखेंगे। कल हम लोग थोड़ा सा अनलकी रहे क्योंकि प्रोबेबिलिटी के हिसाब से कल मार्केट नीचे चला गया, लेकिन आज देखो मार्केट ऊपर जा रहा था। इन दिस कंडीशन अगर मैं सी बाय करता तो आज जो मार्केट इमीडिएटली पी नीचे आया, बाय द मतलब क्या होता है, आप इसको लक बोल सकते हो, मैं इसको प्रोबेबिलिटी बोलता हूँ, प्रोबेबिलिटी के हिसाब से ये टेल आया और मैंने पी बाय किया और हम लोग को प्रॉफिट मिल गया। और हम लोग का टारगेट था समय अराउंड, मैं मेरा थोड़ा सा खुद का काम करता हूँ एंड अभी थोड़ा सा खुद का काम करूँगा क्योंकि आप लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड कंटिन्यूसली नौ तीस को बारह बजे करने से थोड़ा सा इफेक्ट तो डेफिनेटली होगा। तो यहाँ पे अगर देखेंगे हम लोगों ने 200 के आसपास इसको निकाला या 195 के आसपास हम लोग को निकाला, which is more than 85 point, तो हम लोग को नियर अबाउट वन इस टू थ्री का और एक प्रॉफिट मिल गया। अभी हम लोग का डे फोर डे फाइव बाकी है ओएलसी, और डे फोर डे फाइव पहले से आपको बता चुका हूँ पोजीशन साइजिंग थोड़ा सा कम रहेगा, नॉट जस्ट बिकॉज कि नहीं ये प्रॉफिटेबल हो गया इसके लिए। मैंने दो पॉइंट के ऊपर आपको बताया था, रिस्क टू रिवॉर्ड के साथ प्ले अराउंड करना है एंड पोजीशन साइजिंग के साथ प्ले अराउंड करना है। ये दोनों के साथ आप प्ले अराउंड करोगे तो चांसेस है आप प्रॉफिटेबल बन सकते हो। सेटअप प्रोबेबिलिटी ये थोड़ा सा बाद में आता है। कल हम लोग को सेम पी के अंदर एक अच्छा प्रॉफिट मिला था, आज भी हम लोग को पी के अंदर एक अच्छा प्रॉफिट मिला। अभी हम लोग इसको ओवर करता हूँ, फिर कल आप लोगों के लिए वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ। हाय एवरीवन, आज फोर्थ डे है। हम लोग जिस तरीके से प्लान किए थे trade करेंगे एंड दो पॉइंट मैंने आपको बार बार बताया है, will going to play around with the position sizing and risk to reward. Setup के ऊपर हम लोग प्ले अराउंड नहीं करेंगे, सेटअप एक परसेंट हम लोगों ने दिया है, उससे ज़्यादा नहीं, फ्लिप द कॉइन करेंगे। अभी टाइम आ चुका है, इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ। एंड आज हम लोगों का आता है पहले लेट से टेल आया। टेल मतलब आपको पता है पी हम लोग शॉर्ट करने वाले हैं। ओके, हम लोग पोजीशन साइजिंग के ऊपर प्ले अराउंड करने वाले हैं, मैंने आपको बताया था। वीडियो का एंड तक देखना तब आपको समझ में आएगा। और अभी पहले एक trade ले लेते हैं क्योंकि टाइम हो चुका है, फिर मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। आज हम लोग trade लेंगे, कैलकुलेटर में यहाँ पे निकाल देता हूँ। 495 डिवाइडेड बाई 2 दैट मीन्स 447, तो 440 के आसपास कुछ हम लोग trade लेंगे। ये क्यों ले रहा हूँ मैं आपको इन डिटेल्स में बताऊंगा, तब आपको समझ में आएगा। सिक्स डेज एक्सपायरी है, ओके। तो हम लोग पीई शॉर्ट करने वाले हैं 100 के आसपास, 48,500 का यहाँ दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे लगा लिया, हंड्रेड टेन के आसपास ये दिख रहा है, तो मैं इसको बाय कर लेता हूँ। एंड हम लोगों का 240 क्वांटिटी परफेक्ट है। एंड uh, इसको कवर ऑर्डर में हम लोग लेते हैं, cover order so that 113 दिख रहा है। तो कैलकुलेटर कहाँ गया है, एक सेकेंड, 113 माइनस थर्टी रुपीज़ हम लोग का एसएल रहेगा 83, तो हम लोग यहाँ पे रखते हैं 83 का एसएल, ओके। तो हम लोग 240 परचेस कर लिए, ओके। तो ये हम लोगों का वन इस टू थ्री, हाँ रिस्क टू रिवॉर्ड यहाँ पे वन इस टू फोर रखेंगे। ओके, इन डिटेल्स में समझते हैं क्यों मैंने ये trade लिया और क्वांटिटी क्यों कम किया। ओके, मैं एक सीक्रेट बताने चाहना हूँ, ध्यान से सुनना ये वीडियो को, जो मैं पॉइंट्स अभी बताने वाला हूँ banknifty में रखते हैं सो that आपका माइंड डिस्ट्रैक्ट ना हो। एंड अभी चलिए नोटपैड एक बार मैं निकालता हूँ। ओके, चीज़ें कैसी होती है आपको पता है, लाइफ के अंदर कंटिन्यूस प्रॉफिट नहीं हो सकता ना कंटिन्यूसली लॉसेस होता है, करेक्ट। तो मैंने जब स्केलेबिलिटी के ऊपर काम किया एक डेढ़ साल पहले, तब मुझे समझ में आया we just have to play around with the risk to reward position sizing. में गलती क्या करता था पहले, जब मतलब ऑलमोस्ट 2020 के आसपास जब मेरा अकाउंट साइज डबल हो गया, हो सकता है कि नहीं मेरे को एक trade मिला, प्रॉफिट मिला 300, लेट से 500 पॉइंट मैंने कमाया, सेकेंड trade 500 पॉइंट कमाया, थर्ड trade 500 पॉइंट कमाया, और मैंने देखा जब एक या दो महीने के अंदर मैंने देखा कि नहीं 2000 पॉइंट के आसपास मेरे पास कलेक्ट हो चुके हैं। दैट मीन्स ऑलमोस्ट मेरा अकाउंट 60-70% अप हो चुका है। मैंने गलती क्या किया, मैंने इमीडिएटली फिर अकाउंट साइज डबल कर दिया, in the sense quantity size double कर दिया। पहले अगर मैं लेट से 5000 में trade करता था, फिर मैं ऑलमोस्ट 9000 या 10000 के आसपास क्वांटिटी में trade करने लगा। इसके बाद क्या हुआ, उसके बाद लूजिंग स्ट्रिक स्टार्ट हुआ, मतलब लॉसेस होना स्टार्ट हुआ। फिर मेरा इशू क्या हुआ, मैं 10,000 क्वांटिटी में लॉसेस करना स्टार्ट कर दिया और मैंने प्रॉफिट कमाया है 5000 क्वांटिटी में। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। इसको टैकल करने के लिए मैंने एक सिस्टम बनाया है कि नहीं किस तरीके से मैं पोजीशन कैसे प्लान आउट करूंगा। फर्स्ट थिंग, मैं कंटिन्यूसली 2 या 3 जब प्रॉफिटेबल हो जाएगा, राइट, 2 या 3 प्रॉफिटेबल अगर हो गया मेरे trade के अंदर, उसके बाद मैं पोजीशन साइजिंग कम कर लेता हूँ। लोग ये गलती करते हैं, पोजीशन साइजिंग अप मूव मतलब बढ़ा देते हैं जब उनका प्रॉफिट आ जाता है 2-3। ये पॉइंट ध्यान में सुनना जो मैं आपको बताने वाला हूँ। फर्स्ट थिंग, जब भी आपको कंटिन्यूसली प्रॉफिट हो रहा है, राइट, मैं वरीड कब होता हूँ, जब मुझे कंटिन्यूसली प्रॉफिट मिलना स्टार्ट होता है मैं वरीड होता हूँ, क्योंकि 100% मार्केट स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं करता। मुझे अगर कंटिन्यूसली प्रॉफिट मिल रहा है दैट मीन्स लॉसेस आने वाले हैं। ये मैंने बहुत बाद में सीखा, इसलिए मैं आपको सिखा रहा हूँ। और ये सारी चीज़ें कोई आपको नहीं सिखाएगा, जो trading करता है इन डिटेल्स के अंदर पोजीशन साइजिंग रिस्क रिवॉर्ड वही आपको बता सकता है। दैट मीन्स कंटिन्यूसली अगर मेरे पास प्रॉफिट होता है तो मैं थोड़ा वरीड फील करता हूँ कि नहीं हाँ लॉसेस डेज आने वाले हैं। मेक श्योर कि नहीं क्वांटिटी कम कर लो या फिर क्वांटिटी साइज एटलीस्ट बढ़ाओ मत, क्योंकि अगर कंटिन्यूसली प्रॉफिट हो गया, क्योंकि मेरे लिए प्रॉफिट मतलब 500 500 पॉइंट, ऑप्शन सेल भी करता हूँ तो 500 500 पॉइंट, अगर 500 पॉइंट अगर 1500 पॉइंट मिल गया, मुझे लगा कि इतना मिल चुका है, ले डबल द क्वांटिटी, फिर इशू आना स्टार्ट होगा, क्योंकि उसके बाद लूजिंग स्ट्रीक आना स्टार्ट हो सकते हैं, एक लॉस या दो लॉस या तीन लॉस हो सकते हैं। और एक पॉइंट मैं आपको याद रखना, अगर मुझे कंटिन्यूसली लॉसेस हो रहा है आई फील वेरी हैप्पी, क्योंकि उसके बाद चांसेस आर वेरी हाई कि नहीं प्रॉफिटेबल आने वाले हैं। और ये पॉइंट मैं आपको बार बार बताता हूँ। इसके अराउंड मैंने प्ले अराउंड क्या किया, लेट से अगर मुझे कंटिन्यूसली 2 या 3 प्रॉफिट मिल गया मंथ के अंदर, 2 trade लिया वीक के अंदर, क्योंकि वीकली तब बहुत trade करता था, तो अगर वीक में दो trade या दो वीक कंटिन्यूसली प्रॉफिट हो गया, मैं क्वांटिटी साइज कम कर देता था। इससे क्या होगा, मैंने प्रॉफिट किया बिग क्वांटिटी के साथ, एंड अगर इन फ्यूचर अगर लॉसेस होता है तो मैं लॉस करूंगा स्मॉल क्वांटिटी के साथ। हो सकता है कि नहीं ये लूजिंग मतलब प्रॉफिट स्ट्रिक और दो वीक चल जाए, हमको नहीं पता। अगर प्रॉफिट भी हुआ तो स्मॉल क्वांटिटी के साथ प्रॉफिट होगा, तो फिर मेरा प्रॉफिट मार्जिन कहीं जाने वाला नहीं है। I hope ये पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अभी हम लोग थोड़ा सा चार्ट्स में देखते हैं। आपको एक पॉइंट याद होगा, कल हम लोगों का मॉर्निंग में यहाँ पे trade एग्जीक्यूट हो गया था, मैंने प्लान नहीं किया था। मार्केट एक ही कैंडल के अंदर 211 का हाई लगाया था और हम लोग का एग्जैक्टली टच किया वन इस टू थ्री और हम लोगों ने बुक किया 70 से लेकर 75 पॉइंट, क्योंकि अचानक से नीचे आ गया। अगर हम लोग वहाँ पे ब्रैकेट ऑर्डर डाल देते तो हमको प्रॉफिट भी हो सकता था। उसके बाद एग्जैक्टली 12 बजे हम लोग को एक trade लेना था, आज पर रूल्स 12 बजे के आसपास यहाँ पे trade लेना था, लेकिन हम लोग का पहला trade प्रॉफिटेबल हो चुका था तो हम लोग सेकंड trade नहीं लिए। अगर 12 बजे भी प्रॉफिट अगर trade लेते, आपको नहीं लगता हम लोग को कुछ नहीं तो वन इस टू फोर या वन इस टू थ्री मिल सकता था और 90 पॉइंट्स ऐड हो सकते थे। बट फाइन, हम लोग के रूल्स के हिसाब से trade किए, प्रॉफिट्स कम आएगा चलेगा। ये पॉइंट बहुत सारे लोग गलत करते हैं, सर trade चला गया, trade trade जाने से कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर आप वो trade के अंदर हो तो आपका तीस रुपये अगर प्लान किए हो, तीस का पचास नहीं होना चाहिए। ये गलती बहुत सारे लोग करते हैं। trade तो जाएंगे आप, अभी आज nifty चला गया, कल फिर nifty चला जाएगा, लेकिन मेक श्योर कि नहीं अगर आप trade में हो तीस रुपये या पचास रुपये जो भी आपका रिस्क टू रिवॉर्ड है उससे ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, करेक्ट। तो अभी थोड़ा सा हम लोग कैलकुलेट करते हैं आज मैंने क्यों लिया। आपको याद होगा 11 सितंबर लास्ट में जब पाँच दिन खत्म हो जाएगा तब हम लोग इन डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। 11 सितंबर फर्स्ट trade is loss, तो 30 पॉइंट यहाँ पे लॉस हुआ। सेकंड trade में पच्चीस रुपए का हम लोग को प्रॉफिट हुआ। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 11 सितंबर 12 बजे का जो सेकंड trade था उसके अंदर 121 को परचेज किए थे, 144 में क्लोज हुआ। लास्ट में हम लोग इन डिटेल्स में देखें क्योंकि उस दिन मार्केट हमारे बाइंग लेवल से यहाँ से बाइंग लेवल था और स्टॉप लॉस हमारा 90 के आसपास था। मार्केट इसी के आसपास बना रहा है, इस पोजीशन में थ्री ओ क्लॉक के आसपास हम लोगों ने निकाल दिया। बाद में एक मोमेंटम आया था, लेकिन थ्री ट्वेंटी के थ्री ट्वेंटी के बाद अगर मोमेंटम भी आता है, इंट्राडे है, तो इसको कैच भी नहीं कर सकते क्योंकि ये ऐसे भी स्क्वायर अप हो जाएगा बाय डिफॉल्ट ब्रोकर साइड से। तो ये तीन बजे के आसपास पच्चीस रुपये का हम लोग को प्रॉफिट हुआ। इसको हम लोग इन लास्ट में देखेंगे, लेकिन पहले हम लोग बस कैलकुलेट कर लेते हैं। फर्स्ट trade हम लोग को थर्टी रुपीज़ का लॉस हुआ। सेकेंड trade ये इलेवन सितंबर का है, ओके, ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ। मैंने कल यहाँ पे लिखा हुआ है ट्वेल्व सितंबर हम लोगों को फर्स्ट trade पे तीस रुपये का एसएल लगा एंड सेकेंड trade में हम लोगों को एटी नाइन रुपीज़ का प्रॉफिट हुआ। एग्जैक्टली हम लोगों ने कवर किया था। इस दिन मार्केट और ऊपर ऊपर गया था वन इस टू फाइव या वन इस टू सिक्स तक, that's fine. लेकिन थर्टीन सितंबर कल के दिन हम लोग का जो गया फर्स्ट trade में ही हम लोगों को सेवेंटी टू रुपीज़ का प्रॉफिट हो गया एंड सेकंड trade हम लोगों ने लिया नहीं। अब भी अगर मैं कैलकुलेट करूंगा इसको तो आपको दिख रहा होगा समय अराउंड, एक सेकंड में इसमें कैलकुलेट करता हूं तो आपको पता चला किस तरीके से रिस्क टू रिवॉर्ड काम करता है।
पच्चीस रुपये प्रॉफिट हुआ था, उसके बाद एट्टी नाइन रुपीज़ प्रॉफिट हुआ, उसके बाद सेवेंटी टू रुपीज़ प्रॉफिट हुआ, टोटल वन एट्टी सिक्स रुपीज़ हम लोग का प्रॉफिट हुआ। लॉसेस भी कैलकुलेट कर लेते हैं। थर्टी एक trade में, पहला trade में, एक्चुअली पहले trade में अगर बोलूँ तो बीस पच्चीस रुपये का एसएल हुआ था। बाय द टाइम हुई trade, मतलब trade लेते तब तक ये एग्जिट हो गया था और बीस पच्चीस रुपये में लॉस हुआ, बट ठीक है तीस रुपये हम लोग मानते हैं उसको, माइनस तीस रुपये और एक, ओके। तो हम लोग को टोटल तीस रुपये यहाँ पे एक लॉस हुआ है और पहले trade में एक तीस रुपये लॉस हुआ है एंड सेकेंड डे पे एक तीस रुपये लॉस हुआ है, करेक्ट। ये दो लॉसेस था, तो टोटल हम लोग को वन ट्वेंटी सिक्स पॉइंट कैलकुलेट हुआ। अभी आपको समझ में आ रहा हो किस तरीके से मैं मार्केट नहीं देखता, मैं पॉइंट्स देखता हूँ किस तरीके से, और आप अभी प्रैक्टिकली सीख रहे हो। वन ट्वेंटी सिक्स पॉइंट मतलब इंटू फोर नाइन्टी फाइव क्वान्टिटी, फोर नाइन्टी फाइव क्वान्टिटी सिक्सटी टू थाउजेंड का हम लोगों को प्रॉफिट अभी हाथ में है, करेक्ट। दैट मीन्स हमने एक बिजनेस स्टार्ट किया और हम लोग को एक अच्छा टाइम मिला और हम लोग को सिक्सटी टू थाउजेंड का प्रॉफिट हुआ। अभी हमारे पास दो ऑप्शन है। जब मुझे दिख चुका है कि नहीं कंटिन्यूसली यहाँ पे एक प्रॉफिट हो चुका है, यहाँ पे एक प्रॉफिट हो चुका है, और आज पर रूल्स अगर बारह बजे का भी अगर trade लिया होता कल तो वो भी प्रॉफिट होता, तो दैट मीन्स बाय डिफॉल्ट तीन प्रॉफिट हम लोग को दिख रहे थे बाय एज पर रूल्स, तीन प्रॉफिट कंटिन्यूसली हो सकते हैं, दैट टू नाइन्टी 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 पॉइंट्स का हो सकता था। अभी मैं प्लान क्या करूंगा, सिक्सटी टू रुपीज़ अभी हम लोग का दो दिन और बाकी है trade करने के लिए, ओके। तो अभी दो चीज़ें मेरे पास में, इधर मैं बोलूँगा मैं trade नहीं करूँगा, बैठा जाऊँ, बैठ जाऊँगा क्योंकि हम लोग का प्रॉफिट हो चुका है, सिक्सटी टू थाउजेंड हाथ में आ चुका है और मैं trade नहीं करूँगा। ये करने से क्या होगा, आप अननेसेसरी डेज मिस करोगे और आप ट्रेडर नहीं बन सकते। आप ये सोचोगे कि नहीं हाँ मैं सही जगह पे आके trade करूंगा, ये कभी होता नहीं है, कभी भी सही टाइम नहीं आता है। You have to test the market, test करने के लिए आपको क्वांटिटी चाहिए। सबसे बेस्ट प्लान आउट मैंने ये किया है कि नहीं इमेजिन करो कि नहीं अभी मैं अगर चार लॉसेस होते हैं कंटिन्यूसली, क्योंकि तीन प्रॉफिट हो चुका है, हो सकता है इमेजिन करो चार लॉसेस कंटिन्यूसली हुआ, ओके, चार लॉसेस कंटिन्यूसली हुआ, एक trade में हम लोग तीस रुपये का लॉस लेते हैं इंटू लेट से फोर <coughs> सॉरी, तो यहाँ पे वन ट्वेंटी रुपीज़ का लॉस हो जाएगा। वन ट्वेंटी अगर लॉस हुआ, फोर नाइन्टी फाइव क्वांटिटी, इसका मतलब हम लोग को फिफ्टी नाइन थाउजेंड का लॉस होगा एंड स्टिल हम लोग प्रॉफिटेबल रहेंगे, तीन हज़ार के आसपास प्रॉफिटेबल रहेगा हम लोगों का। लेकिन अभी अगर मैं स्मार्टली थोड़ा सा यूज करूं, इमेजिन करो फोर नाइन्टी फाइव डिवाइडेड बाई टू कर दिया, मैं क्वांटिटी कम क्यों कर रहा हूं, क्योंकि कंटिन्यूसली प्रॉफिट स्टिक आ चुके हैं। मैंने आपको बताया था किस तरीके से Money मैनेजमेंट होता है, कंटिन्यूसली प्रॉफिट स्टिक आ चुके हैं। टू फोर्टी सेवन अगर मैं क्वांटिटी साइज तो कर नहीं सकता क्योंकि इसको फिफ्टीन में डिवाइड करेंगे तो टू फोर्टी। अभी अगर मैं टू फोर्टी क्वांटिटी साइज करता हूँ, इमेजिन करो टू फोर्टी क्वांटिटी साइज किया एंड हम लोग को चारों दिन लॉस, मतलब दो दिन लॉस हुआ, चार trade में लॉस हुआ, दैट मीन्स वन ट्वेंटी रुपीज़ लॉस हुआ, ती-, तीस रुपये का एक स्टॉप लॉस था, इंटू फोर वन ट्वेंटी लॉस हुआ, इसका कितना होता है ट्वेंटी एट थाउजेंड। इसका मतलब अभी अगर मैं क्वांटिटी कम कर लेता हूँ एंड ट्वेंटी एट थाउजेंड अगर लॉस होता है, आपको समझ में आ रहा है लॉस होता है, तो भी हम लोग कुछ नहीं तो यहाँ से इसको अगर मैं माइनस करता हूँ, इमेजिन करो sixty two thousand three seventy rupees में माइनस किया, थर्टी थ्री थाउजेंड घर लेके जाएंगे। वीक भर हम लोगों ने trade किया, हम लोगों ने छः, सॉरी टेन ट्रेड्स लिया और टेन या एट या नाइन ट्रेड्स लिया, और हम घर लेके जा रहे हैं अट्ठाईस हज़ार, तीस हज़ार के आसपास घर लेके जा रहे हैं। ये कब? जब आने वाले चारों trade लॉस में होंगे। हो सकता है एक trade प्रॉफिट हुआ, अगर एक trade प्रॉफिट हुआ, मैंने वन इस टू फोर अभी टारगेट रख लिया है, इसको मैं इन डिटेल्स में बताऊंगा। अगर वन इस टू थ्री एक trade में मिला या फिर नेट टू नेट में मिला या फिर स्मॉल प्रॉफिट मिला, तो फिर हम लोगों को कुछ नहीं तो तीस हज़ार के ऊपर हम लोग को कहीं ना कहीं प्रॉफिट हो जाएगा। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। That means हम लोग लॉस कर ही नहीं सकते। तो हम लोगों ने प्ले अराउंड कहाँ पे किया? Position sizing, risk to reward. अभी आपको समझ में आ रहा हो, जब भी मैं बताता हूँ कि नहीं trading is all about position sizing, risk to reward, then money management. Money management कैसा होता है मैंने आपको वीडियो के अंदर बताया है। इस तरीके से इसको टोटल trade करने के लिए कितना कैपिटल यूज हुआ होगा आपको मैं बताऊँ, समय अराउंड सेवेंटी थाउजेंड कैपिटल या एटी थाउजेंड मैक्सिमम कैपिटल यूज हुआ होगा, क्योंकि हम लोगों ने हंड्रेड के आसपास प्रीमियम बाई किया है, one thirty, one thirty to four ninety five इतना ही लगता है हम लोगों को, sixty four thousand maximum seventy thousand का कैपिटल यूज हुआ है। लेकिन इसको गलती से सेवेंटी थाउजेंड से स्टार्ट करके ये एक्सपेक्टेशन मत रखना, प्रोबेबिलिटी आर वेरी है कि नहीं, हाँ लॉसेस हो सकता है। हम लोगों ने position sizing risk to reward के साथ प्ले राउंड किया और एक Money मैनेजमेंट, Money मैनेजमेंट मैंने आपको ऑलरेडी Option Buying के सीरीज के अंदर बता दिया है। स्टार्ट स्लो से करो, मेक श्योर कि नहीं पॉइंट कैलकुलेट करो एंड वेट करो कि नहीं आपके लिए अच्छे दिन आने वाले हैं। इन द सेंस एक बड़ा प्रॉफिट चाहिए। हम लोग सर्वाइव क्यों कर रहे हैं आपको पता है, नॉट नॉट जस्ट because कि पच्चीस रुपये का प्रॉफिट किया। मैंने आपको जीरो टू हीरो प्रोग्राम में टू थाउजेंड ट्वेंटी में बता दिया था कि नहीं big profit going to save you, small profit कभी भी आपको नहीं बचाता, क्योंकि स्मॉल प्रॉफिट होगा, स्मॉल लॉसेस होंगे, ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा कौन? बिग प्रॉफिट, और आपके अकाउंट से बिग लॉसेस नहीं होना चाहिए। हम लोगों ने यहाँ पे स्टिक रखा, तीस रुपये से ज़्यादा हम लोग लॉस नहीं करेंगे, हम लोग स्टिक रखा, और तीस रुपये के आसपास अगर लॉस नहीं हो रहा है, अपर साइड हम लोगों ने बड़ा प्रॉफिट के लिए स्कोप रखा है, तो एटी नाइन रुपीज़, नाइन्टी रुपीज़ और कभी-कभी तो उससे ज़्यादा भी हो सकता है। तो आपको कैसे स्टार्ट करना चाहिए? फर्स्ट थिंग Money मैनेजमेंट, मैंने आपको बताया बीस दिन का पैसा रेडी रखो, वन इस टू टू पे प्रैक्टिस करो, क्योंकि आपका हाथ नहीं जाएगा, वन इस टू थ्री आप डरोगे, फोकस नहीं रहेगा, तो बेटर है वन इस टू टू का ट्वेंटी trade ले लो, जैसे मैंने बताया था। Option Buying का सीरीज आपको इन डिटेल्स में देखना है फर्स्ट से लेकर लास्ट तक, तब आपको पता चलेगा। Trading is all about points collect करो, पोजीशन साइजिंग में मैनेज करो एंड रिस्क टू रिवॉर्ड पे फोकस करो। मैंने डे वन से आपको बताया Option Buying अगर कर रहे हो तो बड़े प्रॉफिट्स आपको चाहिए ही चाहिए। मैं इसीलिए सर्वाइव करता हूँ क्योंकि दो सौ तीन सौ पॉइंट में Option Buying के अंदर कमाना प्रीफर करता हूँ, लॉसेस होंगे तो मैनेज हो जाता है, करेक्ट। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अभी थोड़ा सा मार्केट देख लेते हैं, ये ऊपर जा रहा है तो दैट मीन्स हम लोगों का समय अराउंड हम लोगों ने लिया था, ऑप्शन चेन में देखते हैं, हम लोगों ने लिया था समय अराउंड कौन सा लिया था, फोर्टी एट थाउजेंड फाइव हंड्रेड ये लिया था हम लोगों ने। अभी भी हम लोगों को तीन हज़ार का बस लॉस दे रहा है, मार्केट हमारे अगेंस्ट में जा रहा है, कोई इशू नहीं है क्योंकि इसके अंदर टाइम वैल्यू है, तो इसके लिए हाँ। और एक पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा, रिस्क टू रिवॉर्ड मैंने क्यों आपको वन इस टू फोर बोला, इससे क्या होगा, पहले क्या होता था वन इस टू थ्री हम लोग कैच करते थे, अभी वन इस टू फोर अगर कैच करेंगे तो कम क्वांटिटी में भी बड़ा प्रॉफिट होगा। आप देख रहे हो मैं लॉसेस कभी बड़ा नहीं कर रहा हूँ कि नहीं हाँ तीस रुपये का था आज पचास रुपये का लॉस लेते हैं, नहीं, Risk will remain same thirty rupees. मैं रिस्क टू रिवॉर्ड बढ़ा सकता हूँ, रिवॉर्ड बढ़ा सकता हूँ वन इस टू फोर। छोटा सा ट्विक होगा। अगर इमेजिन करो market one is to three आ जाता है तो मैं निकालूंगा नहीं, मैं वेट करूंगा, इधर इसको वन इस टू टू में निकालूंगा या फिर वन इस टू फोर में निकालूंगा। That means one is to three पहुंचने के बाद I have to be very alert, क्या ये ऊपर और जा रहा है फ्लो में या फिर वन इस टू टू आ जा रहा है, क्योंकि वन इस टू टू आया तो ट्रेल करके मैंने निकाला, अगर वन इस टू फोर आ गया तो एक्चुअल टारगेट में निकाला। तो that means one is to three में हम लोग नहीं निकालने वाले, हो सकता है वन इस टू टू में निकाले या फिर वन इस टू फोर में निकाले अगर प्रॉफिट मिला ये दो दिन के अंदर। I hope ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। जितने लोगों को ट्रेडर बनना है राइट, आज नहीं तो कल वो ये वीडियो देखने वाले हैं और तब उनको समझ में आएगा कि नहीं वो गलत एरिया पे कुछ टाइम वेस्ट किए हैं, पैसा वेस्ट किए हैं। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि नहीं आपने कहीं पर गलत चीज़ें सीखा या गलत डायरेक्शन में गए। इंपॉर्टेंट ये है जितना जल्दी आप एनालाइज किए कि नहीं हाँ थोड़ा सा गलत जा रहा था, इस वजह से अगर करेंगे तो प्रॉफिटेबल हो सकता है। मैं आपको नहीं बोल रहा हूँ कि नहीं आपको Coin Toss करके trade करना है, इससे क्या होगा फील भी नहीं होगा, आपका इमोशन नहीं आएगा। ये मैंने इसीलिए किया है कि नहीं सेटअप को मैं बस एक परसेंट प्रायोरिटी देना चाहता था, उससे ज़्यादा नहीं, बस एक कंडीशन चाहिए था मुझे मार्केट में एंटर करने के लिए, इसलिए मैंने आपको ये कंडीशन दिया। Otherwise I can play around risk to reward any time anywhere, क्योंकि मुझे पता है रिस्क टू रिवॉर्ड अगर आपका सही है, भले दस trade गलत हो जाए, इलेवन trade में अगर प्रॉफिट हो गया तो भी आपको प्रॉफिट आ सकता है। और it's all about all about कि नहीं जितना ज़्यादा टाइम तक आप बने रहो, इसीलिए Money मैनेजमेंट मैंने आपको इस तरीके से बताया, बीस पच्चीस दिन बने रहो मार्केट के अंदर, वन इस टू टू लेते रहो तो पैसा खत्म नहीं होने वाला है, फिर धीरे धीरे आप इवॉल्व हो गए। ये गलती मत करना कि नहीं एक लाख लेके आ गए और ये सोचे कि नहीं चलो टॉस करें और ये नहीं, बस एक्सपेरिमेंट में किया हूँ, इन डिटेल्स में फिर सेटअप में बताऊँगा, लेकिन दो दिन पहले कंप्लीट होने दो। और आज का रिजल्ट हम लोग देखते हैं आ, कैसा रहता है। अभी दस बारह रुपये का लॉस चल रहा है, which is fine, no issue. तो अभी बारह बजने वाला है एग्जैक्टली, यहाँ पे आप देख रहे होंगे बारह बज रहा है। तो मन में आपका डाउट आ रहा होगा कि आप भैया trade लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। देखिए मैं बार बार बताता हूँ, जितना दिन आप मार्केट में बने रहेंगे उतना चीज़ें सीखने मिलेगा। हम लोगों ने चार पाँच दिन से अभी trade कर रहे हैं एक रूल्स के साथ, तो अभी कुछ पॉइंट्स आपको और सीखने मिलेगा। देखिए बहुत ही अच्छा हुआ कि नहीं आज ना प्रॉफिट हुआ है ना एग्जिट हुआ है फर्स्ट trade के अंदर। पहले क्या होता था, फर्स्ट trade में अगर लॉसेस या प्रॉफिट हो जाता था तब हम लोग बारह बजे का trade इधर लेते थे या नहीं लेते। अभी करेंट स्टेज पर अगर देखेंगे बारह बज चुका है, ऑलमोस्ट बारह बज चुका है, तो अभी हम लोग का सेकेंड trade लेने का टाइम आ गया, लेकिन फर्स्ट trade का आउटकम नहीं आया है। तो एक पॉइंट, साइकोलॉजी पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगा। इमेजिन करो कि नहीं यहाँ पे trade लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। आंसर इज सिंपल, जब तक पहला trade का आउटकम नहीं आता तब तक सेकंड trade लेना नहीं चाहिए। अगर इसका आउटकम एक दो बजे आता है तो फिर सेकंड trade और एग्जीक्यूट नहीं होगा। That means और हम लोग सेकंड trade एग्जीक्यूट नहीं कर सकते, भले इसके अंदर प्रॉफिट मिले या ना मिले। एक टाइम था जहाँ पे वन एट्टी तक पहुँच गया था, more than one is to two के आसपास ये पहुँच चुका था, बहुत अच्छा प्रॉफिट भी था। लाइक I said कि नहीं one is to three minimum हम लोग अलर्ट के लिए वेट करते, उसके बाद वन इस टू फोर हम लोग का फाइनल टारगेट रहता, या फिर वन इस टू टू अगर रिटर्न आया था तो हम लोग को बस वन इस टू टू तक गया और अभी भी इसको हम लोग होल्ड करेंगे और सेकंड trade नहीं लेंगे। चलिए मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करता हूँ साइकोलॉजिकली इशू क्या होता है।
अगर पकड़ लो इसको मैं क्लोज कर दूंगा, थ्री थाउजेंड रुपीज़ प्रॉफिट है, और ये सोचूंगा कि नहीं नेक्स्ट trade भी लूँगा तो तीन चार हज़ार लॉस होगा, उससे ज़्यादा क्या होगा। और सबसे ज़्यादा डेंजर यही है अगर नेक्स्ट trade में लेता हूँ और वो प्रॉफिटेबल हो जाता है। इससे क्या होगा इशू, हमारे माइंड को एक साइकोलॉजी थॉट जाएगा कि नहीं एक trade मैंने सही टाइम पे निकाल दिया प्रॉफिट में और सेकंड trade मैंने ए, मतलब एंट्री किया, अभी पी था, सी टाइम पे एंट्री किया और मार्केट ऊपर चला गया, प्रॉफिट मिला। इससे क्या होगा, दो चीज़ें होगी। आने वाले टाइम में आप बार बार मार्केट को देखते रहोगे और मार्केट को अपने आप आ, मतलब कंडीशन करते रहोगे कि नहीं हाँ ये सही जगह है, एग्जिट कर लेता हूँ। फिर वो मैच्योर नहीं होगा trade या फिर प्रॉफिट एंड लॉस हुआ नहीं होगा, आप एग्जिट कर लोगे, फिर तीसरे trade में चले जाओगे। इससे आपका ओवर trading बढ़ जाएगा एंड आप एक सही माइंडसेट से trade नहीं कर पाओगे एंड आप रिस्क टू रिवॉर्ड भी डिसाइड नहीं कर सकते। इससे अच्छा है कि नहीं इनिशियल स्टेज में सबको रिकमेंड करता हूँ, मेक श्योर कि नहीं जो प्लान है उसको trade करो। जैसे मैं अभी trade कर रहा हूँ, प्लान को trade करो, प्रॉफिट लॉस देखा जाएगा, फोकस ये होना चाहिए ज़्यादा दिन तक trade करे एंड रिस्क टू रिवॉर्ड अच्छा रहे। और इन दिस कंडीशन हम लोग को बारह बज चुका है, दैट मीन्स आज और सेकंड trade नहीं होने वाला। फर्स्ट trade इधर लॉस होगा या फिर प्रॉफिट होगा। इससे बेनिफिट ये हुआ हम लोगों को कि नहीं हम लोग को एक्स्ट्रा एक trade लेना नहीं पड़ा। इसका मतलब बाय डिफॉल्ट एक एसएल हम लोग का नहीं लगने वाला है, तो हम लोग को और थोड़ा सा, हम लोग जो तीस हज़ार प्रॉफिट सोच रहे थे उससे ज़्यादा का प्रॉफिट होने वाला है। तो अभी हम लोग होल्ड करते हैं इसका नेट टू नेट एंड में मैं इसका स्क्रीनशॉट रख लूँगा, इधर तीन बजे के आसपास या तीन दस तीन पंद्रह ऑटोमेटिक स्क्वायर ऑफ हो जाएगा, या फिर तीन बजे के आसपास मैं इसको स्क्वायर ऑफ कर दूंगा। अगर ये नीचे जाता है प्रॉफिट मिलेगा, अगर साइडवेज जाके ऊपर जाता है लॉस होगा, जैसे हम लोग का प्लान था। लेकिन सेकंड trade और एग्जीक्यूट नहीं होगा। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा।
एवरीवन, और आज हम लोग का लास्ट डे है एक्सपेरिमेंट का, Coin Toss Experiment का। थोड़ा सा मैं लेट हो गया एक्चुअली, तो मेरा एक्चुअली दांत दर्द कर रहा है तो डॉक्टर के पास जाना है। स्टिल हम लोग trade ले सकते हैं। नाइन थर्टी सिक्स अभी हुआ है, तो पहले हम लोग नाइन थर्टी को लेना था आज पर रूल्स, बट ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे पहले मैं रिफ्रेश कर लेता हूँ इसको, और हम लोग हेड आएगा तो कॉल बाय करेंगे, टेल आएगा तो फिर हम लोग पुट बाय करेंगे। ओके, तो टेल आया है तो पहले हम लोग का एक पुट बाय होगा। एक्चुअली पुट बाय यहाँ पे हो जाता अगर हम लोग सही जगह पे रखे होते, मतलब टाइम पे। अ, तो हम लोग पुट, कल भी हम लोगों ने पुट बाय किया था। Forty five thousand seven hundred looks good, hundred के आसपास है, तो हम लोग इसको अ, अभी बाई करते हैं, एक सौ आठ के आसपास है। फोर, हम लोग टू फोर्टी क्वान्टिटी कर रहे थे और कल मैंने आपको एक्सप्लेन किया था कवर ऑर्डर, कवर ऑर्डर और इसका कैलकुलेटर हम लोग लगा लगा लेते हैं one zero nine minus thirty rupees, seventy nine rupees का एक एसएल रहेगा और हम लोग इसको परचेस कर लिए। एग्जैक्टली हम लोग वन जीरो एट के आसपास परचेस किए हैं, सेवेंटी का एसएल रहेगा। आपको याद होगा कल हम लोगों ने ऑप्शन चेन के अंदर फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड हम लोगों ने परचेस किया था, आप लोगों को याद होगा। लेकिन कल एक दिन ऐसा था जहाँ पे हम लोग को प्रॉफिट बहुत टाइम से दिख रहा था, समवेयर अराउंड इस लेवल पे कहीं पे एक सौ तेरह या बारह के एवरेज पे परचेस किए थे। बहुत अच्छा मोमेंटम किया वन एट्टी के आसपास, वन इस टू टू के ऊपर भी गया। लेकिन हम लोग का एक्सपेक्टेशन था two zero one zero one point three अगर आएगा तभी हम लोग ट्रेल करेंगे। एंड उसके बाद ये धीरे धीरे नीचे आया, ऑलमोस्ट यहाँ पे थ्री पी एम के आसपास हम लोग का कहीं पे
एट्टी सेवन या कुछ क्वांटिटी में मैंने इसको निकाल दिया कि दो चार रुपये या दस रुपये के आसपास कुछ। तो कल दिन भर में बस एक ही trade हम लोग को मिला आज पर रूल्स। और आज हम लोगों को देखते हैं किस तरीके से trading रहता है। एक हम लोगों ने trade ले लिया है forty six thousand seven hundred, एक सौ आठ रुपये के आसपास लिए हैं। अभी दो सौ तीन सौ रुपये लॉस दे रहा है। अगर ये लॉसेस होता है तो हम लोग सेकेंड trade लेंगे बारह बजे के आसपास, और अगर ये प्रॉफिटेबल होता है तो हम लोगों का टारगेट भी मैं डिफाइन कर देता हूँ सिंपल सा one zero eight plus ninety rupees, ninety rupees का टारगेट है, वन नाइन्टी एट मिनिमम यहाँ तक आएगा। उसके बाद फिर हम लोग प्लान करेंगे कि नहीं हाँ इसको होल्ड करना है, निकालना है। और अगर दिन भर यहाँ पे बना रहा इट्स अप टू मतलब मार्केट कि नहीं बना रहा है ठीक है, या फिर अगर रिवर्सल आया तो एस एल हिट होगा फिर बारह बजे के आसपास। अगर बारह बजे से पहले एस एल हिट नहीं होता तो हम लोग का एक trade रहेगा। फिर आप लोगों को मैं डिटेल्स में बताऊँगा किस तरीके से हम लोग का एक्सपेरिमेंट गया और किस तरीके से हम लोग विदाउट सेटअप के ऊपर ज़्यादा फोकस करके भी एक अच्छा खासा प्रॉफिट कमा सकते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड के ऊपर। फिर वीडियो के एंड में मैं आपको कुछ टिप्स देने वाला हूँ, अगर कोई एक्सपेरिमेंट ये सारा करने वाला है मैं आप लोगों को कुछ टिप्स देने वाला हूँ, तो आप लोग खुद फॉलो कर सकते हो, लेकिन क्वांटिटी कम के साथ। तो आज पर रूल्स यहाँ पे सेकंड trade ऑलरेडी ले चुका हूँ मैं, और बारह बजे के आसपास दो तीन मिनट थोड़ा लेट हुआ। वन वन सिक्स के आसपास एग्जीक्यूट हुआ है, एटी फाइव, इसका मतलब थर्टी रुपीज़ का एस एल है, और हम लोगों को टू जीरो फाइव या टू हंड्रेड के ऊपर हम लोगों का टारगेट रहेगा वन इस टू थ्री। और वन इस टू थ्री अगर आ जाता है गलती से, फिर हम लोग इसको होल्ड करके रखें क्या ये वन इस टू फोर जा रहा है या फिर ट्रेल करके वन इस टू टू में निकालेंगे। मॉर्निंग में समय अराउंड हम लोग का पहला trade पी में था, तो हम लोगों ने पी यहाँ पे trade लिया था, उसका एस एल हिट हुआ इस लेवल पे, तो हम लोग इसको इग्नोर किए। अभी इसको वेट करेंगे, इधर it will going to be another S L या फिर ये कंटिन्यू जाके टारगेट देगा या फिर साइडवेज जाएगा, will see. This is our last trade. और हम लोग फिर आउटर में जाते हैं, मैं इन डिटेल्स में आपको बताता हूँ कि नहीं लॉसेस कितने हुए, प्रॉफिट कितने हुए। ये trade एक बार क्लोज होने दीजिए।
आई होप आपको वीडियो अभी तक पसंद आया होगा। किस तरीके से हर दिन trade किए, सिंगल सिस्टम को फॉलो किए, कंटिन्यूसली रिस्क टू रिवॉर्ड के ऊपर फोकस किए, पोजीशन साइजिंग के ऊपर एंड Money मैनेजमेंट के ऊपर। सिस्टम बस एक परसेंट था, बस हम लोग को एक कंडीशन चाहिए था एंट्री करने के लिए, बाय करे या सेल करे, कॉल बाय करे या पुट बाय करे, बस ये कंडीशन के लिए मैंने Coin Toss किया। दैट मीन्स एक परसेंट से भी कम हम लोगों ने सिस्टम को फोकस रखा, बाकी हम लोग डिसिप्लिन से trade किए एंड हम लोग अभी प्रॉफिटेबल है। अभी मैं स्क्रीन के ऊपर लेके जाना चाहता हूँ आपको इन डिटेल्स में। टोटल हम लोग देखते हैं कितना प्रॉफिट हुआ, क्या लॉस हुआ, क्या नहीं, सारे चीज़ें हम लोग डिटेल्स में देखते हैं। अगर हम लोग डायरेक्टली यहाँ पे देखेंगे मैंने लॉस एंड प्रॉफिट, तो स्ट्रेट फॉरवर्ड अगर बोलूँ हम लोग को सम यहाँ पे दिख रहा होगा फोर्टी थाउजेंड के आसपास हम लोग को प्रॉफिट हुआ, ये टोटल अगर कैलकुलेट करेंगे। और कैपिटल कितना यूज हुआ होगा, समय अराउंड सिक्सटी फाइव थाउजेंड से लेकर सेवेंटी थाउजेंड कैपिटल यूज हुआ है, उससे ज़्यादा कैपिटल रिक्वायरमेंट ही नहीं था। मैंने जब स्टार्ट किया था मैंने ये सोचा था कि नहीं मिनिमम मुझे बीस trade के आसपास लेना पड़ेगा, बीस पच्चीस trade. मैंने ये सोच के माना था कि नहीं हाँ दो एक भी जाएगा तो हम लोग कंटिन्यू trade करेंगे जस्ट टू प्रूव यू कि नहीं पोजीशन साइजिंग या रिस्क टू रिवॉर्ड से प्रॉफिट बनता है।
बस, लेकिन हम लोग को तीन चार या पाँच दिन के अंदर ही पता चल गया कि हाँ प्रॉफिटेबल हो सकता है, जस्ट बिकॉज हम लोग को रिस्क टू रिवॉर्ड से ही रखें, इसके लिए हम लोग प्रॉफिटेबल बने हैं। अभी कुछ लोगों के माइंड में ये क्वेश्चन बार बार आ रहा होगा, सर आप लकी थे इसके लिए ये चल गया। देखो फर्स्ट थिंग, मुझे नहीं पता था ग्यारह सितंबर से लेकर चौदह सितंबर इस तरीके से मार्केट बिहेव करेगा। मुझे ये नहीं पता था कि नहीं Coin Toss के अंदर टेल आएगा या हेड आएगा, मुझे कुछ नहीं पता था। It's just a random thing, it's just a probability. बहुत सारे लोग मुझे बार बार बताते हैं कि नहीं सर आप लकी थे, आपके टाइम में लेवरेज था, इसके लिए आप ट्रेडर बन गए। सर आप लकी थे, जिस टाइम पे मार्केट क्रैश हुआ आपने चार पाँच हज़ार पॉइंट कैप्चर किए थे Option Buying के अंदर भी एंड कुछ ऑप्शन सेलिंग के अंदर भी। उस टाइम पे पूरा जब मार्केट गिर रहा था तब मैंने कुछ क्वांटिटी ऑप्शन बाई किया था एंड बड़े टारगेट में बेचा था। तो बहुत सारे लोग ये कि नहीं सर अगर वो मार्केट नहीं गिरता तो आप लकी थे इसलिए वो कैप्चर कर पाए एंड आज ट्रेडर बन गए। कुछ लोग ये सोचते हैं कि नहीं सर आप लकी थे इसके लिए आप इन द Money पे भी शॉर्ट अगर करते हो तो हज़ार पॉइंट या पाँच सौ पॉइंट या आठ सौ पॉइंट आपको मिल जाता है। सर आप लकी थे इसके लिए आपको Option Buying के अंदर भी वन सी आर टू सी आर का प्रॉफिट मिला है, नहीं मिलता। देखो चीज़ें क्या होता है, जब तक हम लोग ना चीज़ों को इन डिटेल्स में नहीं समझते बिलीफ सिस्टम काम नहीं करता। अगर आपको अभी तक बिलीव नहीं है Option Buying के अंदर पैसा बन सकता है, छोड़ दीजिए ये, फिर दूसरे चीज़ें देखिए या फिर छोड़ दीजिए या फिर invest एस I P सारी चीज़ें कर सकते हो। लेकिन अगर आप मानते हो Option Buying के अंदर पैसा बन सकता है, मैं आपको इंट्राडे trading करके, स्कैल्पिंग करके, ये आपको एक्सपेरिमेंट करके ये बार बार बताना चाह रहा हूँ कि नहीं पैसा बनता है बिजनेस के अंदर, Option Buying के अंदर भी बन सकता है, लेकिन फोकस कहाँ पे आपका? आपका फोकस है एक नया सेटअप कुछ मिल जाए या फिर नया सिस्टम कुछ मिल जाए, हज़ार पंद्रह सौ वीडियो मिल जाएगा आपको सेटअप्स के ऊपर, उन लोग प्रॉफिटेबल नहीं है। हंड्रेड अगर यूट्यूबर्स होंगे, हंड्रेड में से दो तीन लोग ही trade करते हैं, ये आपको पता है, बाकी कोई trade ज़्यादा लोग करते भी नहीं है। आपको नॉलेज दे सकते हैं, Share कर सकते हैं, लेकिन इन डिटेल्स में वही बता सकता है जो बिजनेस के अंदर खुद trade कर रहा है या बिजनेस खुद बना रहा है, खुद कर रहा है, ग्रो कर रहा है। आई होप ये पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। तो जितना ज़्यादा आप हार्डवर्क करते जाओगे उतना ज़्यादा आप लकी बनते जाओगे। It's a simple thing. मैंने बस प्रोबेबिलिटी के ऊपर काम किया, मेरे लिए कोई लक नहीं होता, मेरे लिए ऑल अबाउट प्रोबेबिलिटी। लॉसेस होगा दैट I know, losses मैंने एक रिस्ट्रिक्ट रखा, प्रॉफिट मैंने एक बड़ा रखा, लॉसेस के अगेंस्ट में थ्री टाइम फोर टाइम हम लोगों ने टारगेट रखा, इसके लिए हम लोग को प्रॉफिट मिला। और trading जर्नल अभी आपको समझ में आ रहा होगा, मैं जो आपको बार बार दो तीन साल से बता रहा हूँ trading जर्नल कितना इंपॉर्टेंट है। आपका दिन में दो तीन trade लेना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है रादर देन आप पाँच छः दस trade ले रहे हो, कोई फायदा नहीं है। बाइंग के अंदर स्पेशली, सेलिंग के अंदर ज़्यादा trade आ सकता है और सेलिंग के ऊपर भी एक सीरीज बनाऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट में, तो आप लोग इसको भी देख सकते हो, उसको भी देख सकते हो। तो यहाँ पे आप लोगों को समझ में आया रिस्क टू रिवॉर्ड मैं बार बार आपको बताता हूँ कि नहीं वन इस टू थ्री आज लेना चाहिए, आज कम रिस्क टू रिवॉर्ड होना चाहिए। कभी कभी मैं आपको बताता हूँ क्वांटिटी कम रखना चाहिए, क्वांटिटी ज़्यादा रखना चाहिए, डिसिप्लिन। अभी आप डॉट कनेक्ट कर पा रहे होंगे किस तरीके से एक ट्रेडर जो बोलता है वही सारी चीज़ें वो फॉलो करता है। अभी आपको समझ में आ रहा होगा स्क्रीन को देखने के बाद।
एक दिन एक trade, दो trade, तीन, चार, पाँच, पाँच trade नेगेटिव, प्रॉफिटेबल कितना, एक, दो, तीन, तीन trade प्रॉफिटेबल, पांच trade नेगेटिव। अगर ये वेरीफाइड पेनल होता और डेली का स्टेटमेंट होता, आपको समझ में आ रहा होगा मैक्सिमम नंबर ऑफ डेज मेरा नेगेटिव क्यों दिखता है एंड कम डेज प्रॉफिटेबल क्यों दिखता है, क्योंकि मैं रिस्क टू रिवॉर्ड के ऊपर फोकस करता हूँ, ना कि हर दिन प्रॉफिट करना। हर दिन प्रॉफिट करने से कुछ नहीं मिलने वाला, घर में पैसा आना चाहिए। अगर हर दिन आप प्रॉफिट करने आप सोचोगे तो आपको साइकोलॉजी इशू आएगा और एक दिन आप सोचोगे कि नहीं हाँ चलो एवरेज कर लेता हूँ या थोड़ा और पैसा डाल देता हूँ जस्ट बिकॉज आपको ग्रीन में रहना है, फिर एक गलत trade आपका बड़ा लॉस पूरा साल बर्बाद कर सकता है। यहाँ पे आप अगर देखेंगे सिंपल रखें, हम लोगों को कोई डर नहीं था trade लेते हुए क्योंकि trade ऑलरेडी प्लान था। जिस दिन से वीडियो मैंने इलेवन सितंबर को बनाया प्लान थे, वो मुझे नहीं पता था आने वाले टाइम में पाँच दिन में कैसे बनेंगे, कैसे trade होगा, कैसे नहीं बनेगा। मैंने जस्ट एक प्रोबेबिलिटी देखा और दो चीज़ें मैं फोकस करता हूँ। मॉर्निंग आवर में एक trade आपको लेना चाहिए, मैंने आपको बताया क्योंकि मॉर्निंग आवर मोमेंटम रहता है, बारह बजे के बाद मोमेंटम रहता है। क्या मैंने वो फॉलो किया? यस मैंने फॉलो किया। क्या रिस्क टू रिवॉर्ड फॉलो हुआ? यस। एंड trading जर्नल में अगर हम लोग इन डिटेल्स में अभी देखेंगे, पहला trade आपको दिख रहा होगा 930, एक लॉसेस हुआ था 11 सितंबर। सेकंड trade में हम लोग को 11,000 प्रॉफिट मिला और मुझे याद है ये trade कंटिन्यूसली साइडवेज चला गया था, मतलब ना लॉसेस दे रहा था ना प्रॉफिट दे रहा था। तीन बजे के आसपास मैंने इसको निकाल दिया। अगर इसको मैं 325 को निकालता तो ये more than one is to two तक भी चला गया था, वन एटी तक भी चला गया था उसका स्ट्राइक प्राइस। मैंने 144 में बुक किया तो वन चालीस मतलब और 40 पॉइंट भी मिल सकते थे, इसका मतलब वन इज टू टू के ऊपर मिल सकता था। आ, फिर उसके बाद ट्वेल्व सितंबर अगर हम लोग देखेंगे लॉस हुआ स्ट्रेट फॉरवर्ड एंड उसके बाद का trade 206, यहाँ पे हम लोगों को 206 मतलब 45 ऑलमोस्ट 89 पॉइंट या 90 पॉइंट मिले। एक पॉइंट यहाँ पे मुझे लिखना चाहिए था, इस दिन market more than one is to five का प्रॉफिट दिया था। एंड उसके बाद अगर हम लोग देखेंगे पहला trade में ही हम लोग को वन इज टू थ्री मिल गया, तो हम लोगों ने सेकंड trade और एग्जीक्यूट नहीं किया। लेकिन जो थर्टीन सितंबर का फर्स्ट trade था, यहाँ पे हम लोगों ने एग्जैक्ट 72 पॉइंट या 73 पॉइंट कैप्चर किए। एक्चुअली 90 पॉइंट के में अगर मैं टारगेट ऑर्डर लगा देता तो फिर 90 पॉइंट कैप्चर कर लेता, लेकिन टारगेट ऑर्डर नहीं था, जस्ट 211 टच किया वो पॉइंट पे, ये इसका था forty eight thousand five hundred P का 211 टच किया, 90 पॉइंट जहाँ पे था, एग्जैक्टली एक दो रुपये ऊपर गया या फिर उसी स्पॉट से फिर नीचे आना स्टार्ट हुआ, तो मैंने उसका एग्जिट किया तो सेवेंटी टू रुपीज़ में एग्जिट हुआ। मैंने 199 197 के आसपास एग्जिट करना चाह रहा था, चार रुपये पाँच रुपये कम मिले, ठीक है चलता है। तो यहाँ पे हम लोग को सेवेंटी टू रुपीज़ मिला। उसके बाद अगर हम लोग trade देखेंगे नाइन थ्री, यहाँ पे हम लोगों ने जिस तरीके से उसके बाद मतलब सॉरी थर्टीन सितंबर का सेकंड trade और एग्जीक्यूट ही नहीं हुआ क्योंकि पहला trade भी हमको प्रॉफिट हो गया। अगर सेकंड trade भी प्लान करते एज पर रूल्स बारह बजे के आसपास, तो ये एक्सपायरी दिन पे भी हम लोग को वन इज टू फोर का प्रॉफिट मिल सकता था। तो कि नहीं सेम डे पे।
पी के साइड में भी प्रॉफिट था, कॉल के साइड में प्रॉफिट था, सही टाइमिंग में बाय डिफॉल्ट ये कोइंसाइड हो गया और हम लोग को प्रॉफिट मिल सकता था, लेकिन मैंने लिया नहीं क्योंकि रूल्स के हिसाब से मैक्सिमम trade लेना नहीं था। उसके बाद हम लोग को एक लॉस हुआ जो कि तीन बजे के आसपास लॉस हुआ नेक्स्ट trade, तो सेकंड trade एग्जीक्यूट नहीं हुआ क्योंकि पहला trade का आउटकम नहीं निकला था। फिर उसके बाद दो दिन हम लोग को लॉसेस हुआ। अभी आपको समझ में आ रहा होगा कंटिन्यूस प्रॉफिट के बाद पोजीशन साइजिंग थोड़ा सा कम कर देने से आपका रिस्क टू रिवॉर्ड बढ़ जाता है। अभी अगर देखेंगे तीन लॉसेस हो गया, अभी हम लोग फिर एक्चुअल साइज में भी आके trade कर सकते हैं, लेकिन ये वीडियो के लिए इतना एक्सपेरिमेंट काफ़ी है। मोटिव ये था कि ना आपको प्रूव करना Option Buying के अंदर पैसा बनता है, विच आई डिड, आपको दिख रहा होगा। एंड उसके बाद मैंने आपको बताया था पैसा सिस्टम से नहीं, risk to reward and position sizing से बनता है, वो भी मैंने आपको प्रूव किया। अभी भी अगर आपको डाउट है तो मेक श्योर कि नहीं Option Buying छोड़ दो। ये एटीएम मशीन नहीं है कि नहीं जहाँ पे आप जीरो टू जीरो हर दिन कमा लोगे, नहीं होगा, बेटर है। और इससे देखो मैंने ऑप्शन बाई भी किया, लेकिन कितना trade लिए, हार्डली दिन का दो trade, ओवर trading हुआ नहीं, over trading by default side में हो गया। मैंने trade प्लान किया, उसको एग्जीक्यूट किया, दैट मीन साइकोलॉजिकल इशू भी नहीं होगा। और इन द एंड के अंदर अगर फोर्टी थाउजेंड बनाए, इसके अंदर हार्डली दो तीन हज़ार जाएगा गवर्नमेंट को या फिर ब्रोकरेज चार्जेस के हिसाब से, क्योंकि नंबर ऑफ ट्रेड्स ही ज़्यादा नहीं है तो ब्रोकरेज जनरेट भी कहाँ होगा, ब्रोकरेज ज़्यादा भी नहीं जाएगा। मैं आपको बार बार बताया, जो ऑप्शन बायर मेक श्योर कि दो से तीन trade लेना, उससे ज़्यादा मत लेना। अगर ऑप्शन सेलर हो तो ट्रेडर्स trade बढ़ जाएंगे नो डाउट, क्योंकि आप एडजस्ट करोगे, रोल ओवर करोगे या प्रॉफिट बुक करोगे, दूसरे लेग में जाओगे। ऑप्शन सेलिंग में ज़्यादा नंबर ऑफ लेग आपका बढ़ेगा, नंबर ऑफ ट्रेड्स बढ़ेंगे। Option Buying में कोई ज़रूरत नहीं है, ये मैंने बार बार आपको बताया है। अभी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया और जितने लोग गलत एरिया पे काम कर रहे हैं उनके साथ आप Share कर सकते हो, इतने लोग ऑप्शन बायर है कि नहीं, हाँ एक्चुअल में Option Buying के अंदर किस तरीके से पैसा बन सकता है, ये एक वे है। कुछ लोग बोलेंगे स्कैल्पिंग में ही पैसा बन सकता है, लेकिन वहाँ पे टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, हर दिन आपको स्क्रीन देखना है, हर दिन आपको trade लेना है, बहुत सारी चीज़ें। तो मैं एक काम करूँगा, नेक्स्ट वीक के अंदर जब मैं आपको स्ट्राइक प्राइस का वीडियो बनाऊंगा उसके अंदर एक छोटा सा मैं ट्विक बनाएंगे इसके अंदर, क्योंकि Coin Toss करने का जरूरत नहीं है, एक रूल्स मैं आपको बताऊंगा, उसको अगर आपको प्रैक्टिस करना है या फिर एक्सपेरिमेंट करना है पच्चीस तीस चालीस मैं इन डिटेल्स में बताऊंगा उस वीडियो के अंदर किस तरीके से आप लोग इस सेम एक्सपेरिमेंट को कम क्वांटिटी के साथ, लेट से पचास सौ क्वांटिटी की या फिर पंद्रह क्वांटिटी सौ डेढ़ सौ रुपये या पचास सौ रुपये दो सौ रुपये पाँच सौ रुपये लॉसेस से प्रैक्टिस कर सकते हो। Then you will going to see the correct side of the market, क्योंकि आप सिंगल सिस्टम फॉलो करोगे, रिस्क टू रिवॉर्ड फॉलो करोगे, पोजीशन साइजिंग फॉलो करोगे, तब आपको समझ में आएगा मार्केट आपसे पैसा लेना चाहता नहीं है, आप मार्केट को पैसा देते रहते हो क्योंकि आपका एक्सपेक्टेशन ग्रीडीनेस बहुत ज़्यादा है। सौ बार लोग आपको बताते हैं कि नहीं Money मैनेजमेंट फॉलो करो, रिस्क टू रिवॉर्ड फॉलो करो, लेकिन आप सिस्टम के पीछे चले जाते हो। एक सिस्टम काम नहीं किया, यहाँ पे आप देखो पहला trade लॉस हुआ, सेकंड trade में नेट टू नेट मिला, थर्ड trade फिर लॉस हुआ। मैं अगर यहाँ तक देखता, छोड़ो इसको, मैं क्या करता हूँ, जैसे मार्केट दिख रहा है, प्राइस एक्शन दिख रहा है, trade कर लो। उसके बाद पॉजिटिव डेज आना स्टार्ट हुए, पॉजिटिव डेज आया, अगर ये पॉजिटिव डेज देकर ये एक्साइटेड हो जाता, क्वांटिटी डबल कर लेते हैं, पोजीशन साइज बढ़ा लेते हैं, फिर तीन दिन लॉसेस में सारा प्रॉफिट कवर अप हो जाता, सारा प्रॉफिट चला जाता। इसलिए मैं बोलता trading is a business, business को सही से समझने का कोशिश करो। अगर आप दस रुपये में कोई प्रोडक्ट खरीदे हो, कुछ नहीं तो पंद्रह बीस पच्चीस रुपये का टारगेट बड़ा रखते हैं, सो that कि नहीं आपको लॉसेस भी होगा या कोई बुरा दिन भी जाएगा बिजनेस के अंदर तो भी आप प्रॉफिटेबल बन पाओ। सेम यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी बड़ा रखना चाहिए और Option Buying को तो स्पेशली एक बड़े टारगेट आपको चाहिए। अगर इमेजिन करो मैं इसको अगर 25 30 40 दिन trade करूंगा, मेरे माइंड में आएगा हाँ एक बड़ा टारगेट चाहिए, फिर मैं ट्रेलिंग के बारे में सोचूंगा, ट्रेलिंग के ऊपर भी वीडियो आने वाला है। अगर मैं इस दिन ट्रेल करता जिस दिन 44,000 था उस दिन वन इस टू सिक्स तक भी प्रॉफिट मिल सकता था, वन इस टू फाइव तक, मतलब एक ही दिन के अंदर पंद्रह हज़ार रिस्क पे हम लोग को समय अराउंड अस्सी नब्बे या एक लाख तक भी मिल सकता था। उस दिन बहुत अच्छा मार्केट मूव किया था। अगर एक लाख उस दिन मिलता, बाकी दिन trade करूँ ना करूँ, लॉसेस करूँ, पाँच पाँच हज़ार लॉस भी करूँ तो भी फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि बड़ा पैसा आ चुका है। तो जब भी आप मुझे trade देखते हो, राइट, बहुत सारे लोग सोचते हैं सर आप ऑप्शन सेलर हो लेकिन बाइंग क्यों सिखा रहे हो। मैं बार बार ये बताता हूँ मैं सेलर किस टाइप का हूँ ये पहले समझो। फंडामेंटल क्वेश्चन ही आपका गलत है। मैं बार बार आपको बताता हूँ पॉइंट्स देखने का कोशिश करो रादर देन कितना प्रॉफिट हो रहा है। कोई अगर 50 लाख का प्रॉफिट दिखा रहा है 100 पॉइंट के अंदर तो वो गलत है क्योंकि क्वांटिटी ज़्यादा है। अगर मैं 500 पॉइंट का प्रॉफिट कैप्चर कर रहा हूँ ऑप्शन सेलिंग करने का, बहुत सारे लोग जानते हैं मैं इन the Money पे सेल करता हूँ, इसका मतलब मार्केट अगर मेरे डायरेक्शनल में जाएगा, ट्रेंड में जाएगा, तभी मैं पैसा कमा सकता हूँ। ऑप्शन बायर कैसा पैसा कमाता है? जब मार्केट ट्रेंड में रहता है। तो that means अगर मैं पाँच सौ रुपये का प्रीमियम कैप्चर कर पा रहा हूँ ऑप्शन सेलिंग के अंदर, तो बाइंग के अंदर दो सौ ढाई सौ रुपये कैप्चर कर सकता हूँ या दो सौ रुपये भी कैप्चर कर सकता हूँ और तब से, उससे भी घर चल सकता है। लेकिन मैं इसलिए नहीं करता क्योंकि क्वांटिटी मैनेज करना डिफिकल्ट है। जब बड़ा अकाउंट आ जाता है स्केलेबिलिटी में थोड़ा इशू आता है एंड उसके बाद प्रोबेबिलिटी थोड़ा सा कम हो जाता है। मैं चार लाख पाँच लाख क्वांटिटी क्यों trade करूँ और Money मैनेजमेंट सही नहीं बैठता, इसके लिए हम थोड़ा सा मना करता हूँ। अदरवाइज क्या होता है, बिजनेस सेम है, आपको पॉइंट्स कमाना है। हाँ, क्योंकि अगर ऑप्शन सेलिंग के अंदर 500 पॉइंट कमाऊंगा, बाइंग के अंदर 200 इसीलिए होगा क्योंकि उसके अंदर थीटा, मनीनेस, वोलेटिलिटी बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, तो प्रॉफिट थोड़ा कम मिलेगा। लेकिन अगर मैं ट्रेंड में 500 पॉइंट कमा रहा हूँ तो 100-200 पॉइंट मतलब इसमें भी मिल जाएगा बाइंग के अंदर। और मैं बार बार इसलिए प्रूव करता हूँ कि ना आप गलत जगह पे फोकस कर रहे हो, सिस्टम के ऊपर मत भागो। एक बार आप डिसिप्लिन, Money मैनेजमेंट एंड आपका पोजीशन साइजिंग सही हो गया, फिर रेयरेस्ट चांस है कि नहीं हाँ आपको लॉसेस हो गया, एटलीस्ट ड्रॉ डाउन तो नहीं होंगे, एक पॉजिटिव साइड देखोगे। उसका जितना ज़्यादा आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाएगा, जितना ज़्यादा आप काम करते जाओगे, उतना ज़्यादा आपका सिस्टम, आपका माइंड पॉलिश होता जाएगा। फिर आप एक बार अगर प्रॉफिटेबल होना स्टार्ट हो गए, फिर आप जानते हो कैसे पैसा कमाना है, फिर ड्रॉ डाउन एंड ऑल सारा हैंडल कर सकते हो। I hope मेरा पॉइंट आपको समझ में आ रहा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को शेयर करना, सो that जितने लोग आज तक पैसा बना नहीं पा रहे Option Buying के अंदर, ये वीडियो अगर कंप्लीट देखेंगे उनको समझ में आ जाएगा। It's not about system, it's all about कि risk to reward and position sizing, money management, discipline, that's it. अगर इतना फॉलो करते हो तो भी पैसा कमा सकते हो और हम लोगों ने प्रूव भी किया है। वीडियो चला तो लाइक है फ्रेंड्स, अभी के लिए इतना ही, थैंक यू.